स्वागत है आप सभी का science and fun पे, जहां पे टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं। और आज हम लोग मिले हैं kinetic theory of gases के वन शॉट के लिए। ये चैप्टर यानी कि kinetic theory of gases बहुत एक आप कह सकते हैं इंडिविजुअल आइडेंटिफाइड चैप्टर है। मतलब कि इसका ये हुआ कि ये चैप्टर एक ऐसा चैप्टर है जिसका एज सच बाकी चैप्टर से कोई लेना देना नहीं है, बल्कि हाँ ये चैप्टर आपकी हेल्प करेगा बाकी चैप्टर्स को पढ़ने में। जैसे कि physics के थर्मोडायनामिक्स में हमने कुछ न्यूमेरिकल्स के अंदर सीपी यानी specific heat at constant pressure and CV यानी कि specific heat at constant volume को हमने यूज किया था। लेकिन यहाँ पे यानी इस चैप्टर के अंदर हम उसको डिराइव करेंगे कि सीपी की वैल्यू क्या होती है, सीवी की वैल्यू क्या होती है। अगर आपने वेव चैप्टर कर लिया है तो वहाँ पे लाप्लास जी की करेक्शन के दौरान हम लोगों ने गामा की वैल्यू को CP by C which is seven by five use किया था। वो आपको इस चैप्टर में समझ में आएगा कि ऐसा क्यों है। लेकिन एक बहुत छोटी सी कह लो प्रॉब्लम है, वो प्रॉब्लम ये है कि kinetic theory of gases chapter के अंदर सीबीएसई के सिलेबस के अकॉर्डिंग जो गैसेस के लॉ थे यानी Charles law, Boyle's law, Avogadro law, ये वाला हिस्सा जो है वो डिलीट हो गया। और बड़ी दुख भरी बात यह है कि केमिस्ट्री से भी हमारा जो स्टेट्स ऑफ मैटर चैप्टर था यानी कि चैप्टर नंबर फाइव <coughs> वो भी सीबीएसई ने डिलीट कर दिया था। तो इसका मतलब ये है कि ये जो गैसेस के लॉ है वो हमें पूरी इलेवेंथ क्लास में पढ़ने को ही नहीं मिलेंगे और ट्वेल्थ में ये है नहीं। ऑब्वियस बात है हम इसको अलग से पढ़ सकते हैं और हम जैसे हमारा सिलेबस यहाँ पे ख़त्म होगा या हमारे एग्जाम्स हो जाएंगे या जब हमारे पास एग्जाम के बाद समय होगा तो हम वो उसके ऊपर बिट्स लेक्चर्स डालते रहेंगे डिलीटेड पार्ट के ऊपर, ताकि आप जो बच्चे यहाँ पे एंट्रेंस की तैयारी करने वाले हैं, जो कि सभी को करना है अब, तो वो उनका भी फायदा हो जाए। बट अगर अभी हम सिलेबस की बात करें तो ये वाला हिस्सा हमारे एग्जाम में नहीं आ रहा है। तो अब इस चैप्टर में शुरुआत कहाँ से होती है? अब इस चैप्टर में शुरुआत होती है सबसे पहले तो kinetic theory of gases chapter का मतलब समझेंगे और ये चैप्टर क्यों पढ़ रहे हैं, क्या पढ़ रहे हैं, और उसके बाद कुछ पॉस्टुलेट्स आएंगे और उसके बाद डिग्री ऑफ फ्रीडम आएगा। आफ्टर that इस चैप्टर की सबसे इंपॉर्टेंट डेरिवेशन पे चलेंगे which is pressure applied by the gas, सबसे इंपॉर्टेंट डेरिवेशन इस पूरे चैप्टर की। और उसके बाद फिर काइनेटिक इंटरप्रिटेशन, फिर सीपी सीवी और चीज़ें आगे बढ़ना शुरू हो जाएंगी। ठीक है जी। और सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि इस चैप्टर को आज हम लोग वन शॉट में करने वाले हैं। वन शॉट मतलब कि आपको पता ही है कि हम इस चैप्टर को पूरा का पूरा आज कंप्लीट कर देंगे फ्रॉम स्टार्टिंग टू एंड, अब चाहे कितनी भी देर इसमें <coughs> लगे। चलिए सबसे पहले चैप्टर को शुरू करने से पहले हमें पढ़ना होगा कुछ एजम्पशन। ऐसा नहीं है कि एजम्पशंस हमने बनाई है, ये एजम्पशंस पूरी केमिस्ट्री ने, physics ने एज्यूम की हैं kinetic theory of gases को पढ़ने के लिए। Kinetic theory of gases का मतलब क्या है? देखो आप सब जानते हैं, शायद नाइन्थ में भी आपने पढ़ा हुआ है कि हमारे पास पांच स्टेट्स ऑफ मैटर होती हैं, solid, liquid, gas, plasma and Bose Einstein condensate. अब इन पांचों स्टेट्स के अंदर सबसे इजी जिस स्टेट को पढ़ना होता है वो गैसेस होती हैं। शायद आपको पता हो, गैसेस को पढ़ना सबसे आसान होता है क्योंकि गैसेस के पार्टिकल्स के बीच में सबसे कम फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है, तो उनकी पढ़ाई करना बहुत सिंपल होता है। वेयर एज सॉलिड्स और लिक्विड्स में intermolecular force of attraction, interatomic force of attraction होती है, जिसको स्टडी करना थोड़ा सा मुश्किल रह जाता है। तो अल्टीमेटली द पॉइंट इज कि अगर मैं ऐसे बात करूं कि गैसेस में पढ़ाई सबसे आसान है, तो वो आसान क्यों हुई? क्योंकि उनके बीच में, पार्टिकल्स के बीच में कोई अट्रैक्शन नहीं होता या ना, या बहुत कम अट्रैक्शन होता है। लेकिन फिर भी गैसेस के पार्टिकल सबसे ज्यादा दौड़ते हैं, उनके पार्टिकल्स के पास सबसे ज्यादा काइनेटिक एनर्जी होती है। बस उसी एनर्जी के बारे में हमें इस चैप्टर में पढ़ना है कि वो एनर्जी कितनी होती है, उस एनर्जी से कोई गैस क्या-क्या कर सकती है, ये सब हमें इस चैप्टर के अंदर पढ़ना है। पहली बात। दूसरी बात, लेकिन इस चैप्टर को पढ़ने से पहले हमें कुछ एजम्पशंस पढ़नी होंगी, कुछ चीजों को हमें एज्यूम करना होगा। कुछ चीजें फैक्ट बेस्ड हैं और कुछ हमने एज्यूम कर ली, ऐसा आप कह सकते हैं, ठीक है ना। तो सबसे पहले है, every gas consists of extremely small, uh, particles known as molecule, and the molecules of given gas are all identical but are different from those of another gas. मतलब अगर एक कंटेनर में हमारे पास ऑक्सीजन गैस है तो ऑक्सीजन गैस के जितने भी मॉलिक्यूल्स होंगे वो सारे के सारे सेम होंगे। ऐसे ही मान लो एक कंटेनर में आपने हीलियम गैस भर रखी है तो हीलियम के जितने भी मॉलिक्यूल्स होंगे या एटम्स होंगे वो सिमिलर होंगे, बट ऑब्वियस सी बात है हीलियम के मॉलिक्यूल्स क्लोरीन के मॉलिक्यूल से डिफरेंट होंगे। तो <coughs> सॉरी, तो पॉइंट इज कि अगर हमारे पास एक कंटेनर में एक गैस है तो या किसी भी एक दूसरे कंटेनर में दो अलग-अलग कंटेनर्स में सेम गैस है तो <coughs> जो उनके जो पार्टिकल्स हैं वो पार्टिकल्स आइडेंटिकल होंगे, किसी भी, किसी भी एस्पेक्ट से, मास से, शेप से, साइज से वो आइडेंटिकल होंगे, ठीक है जी। इसके बाद the molecules of gas are identical sphere. अच्छा, यहाँ पे एक नया पॉइंट आया कि हम उन्हें स्फेरिकल मानेंगे, हम उन्हें रिजिड भी मानेंगे, हम उन्हें स्फेरिकल भी मानेंगे, हम उन्हें रिजिड भी मानेंगे, और सबसे इंपॉर्टेंट बात, हम उनको परफेक्टली इलास्टिक मानेंगे। मतलब अगर वो आपस में टकराए तो टकराने के बाद पहली बात तो कोलिजन उनका इलास्टिक होगा, और दूसरी इंपॉर्टेंट बात कि जब वो टकराएंगे और अगर, अगर इनकेस टकराने से उनकी शेप में कोई भी चेंज आता है तो वो अपनी शेप को वापस से रिगेन कर लेंगे। तो यहाँ पे इलास्टिक के दो मतलब हैं, वो टकराएंगे तो उनके बीच का जो कोलिजन होगा वो इलास्टिक होगा, और सबसे इंपॉर्टेंट बात, अगर वो टकराए और टकराने के दौरान उनकी शेप में कोई भी बदलाव आया, कोई भी चेंज आया, तो वो वापस से अपनी शेप को रिगेन कर लेंगे, जैसे कि एक स्प्रिंग या फिर एक रबर बैंड कर लेता है। देयर मॉलिक्यूलर साइज, उनका साइज बहुत कम होगा as compare to the distance between them. मतलब कि दो मॉलिक्यूल के बीच में जो डिस्टेंस है वो बहुत ज़्यादा होगा और लेकिन उनका जो साइज है उसके मुकाबले में वो बहुत कम होगा। दो मॉलिक्यूल्स के बीच में जो डिस्टेंस है वो बहुत ज़्यादा होने वाला है, लेकिन वहीं पे उनका खुद का मॉलिक्यूल का साइज बहुत कम होने वाला है, ये बात भी ध्यान रखिएगा। इसके बाद देयर मॉलिक्यूलर, अच्छा ये तो हो गया। द स्पीड ऑफ गैस, अच्छा गैस के पार्टिकल की स्पीड वैसे तो बहुत हाई होती है, लेकिन हम अब इस चैप्टर में पढ़ेंगे कि अगर टेम्परेचर ज़ीरो हो गया तो वेलोसिटी यानी कि गैसेस के पार्टिकल की स्पीड ज़ीरो भी हो सकती है, ठीक है ना। बट ज़ीरो टेम्परेचर पहुंचना पॉसिबल नहीं है। अगर आप में से किसी बच्चे ने चार्ल्स लॉ, बॉयल्स लॉ पढ़ा है, अगर पढ़ा है तो उन्होंने प्रूफ, क्योंकि वैसे हमारे सिलेबस में था नहीं, तो उन्होंने ये साबित किया था अपने एक फॉर्मूले से कि अगर टेम्परेचर किसी गैस का ज़ीरो हो जाए तो उसकी वॉल्यूम भी ज़ीरो हो जाएगी, एंड ज़ीरो केल्विन या उससे नीचे जाना प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं भी है, क्योंकि किसी की वॉल्यूम गैस की ज़ीरो नहीं हो सकती या नेगेटिव तो बिल्कुल नहीं हो सकती। बट अभी के लिए वो छोड़ दो पॉइंट, मैं आपको आगे जाके इस चैप्टर में पढ़ाऊंगा आज ही वन शॉट में कि अगर किसी गैस का टेम्परेचर ज़ीरो हो जाता है तो उस पार्टिकल की एनर्जी, उसकी वेलोसिटी सब ज़ीरो हो जाएगा, जो कि प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। तो इसलिए जो जो वेलोसिटी है वो बिटवीन ज़ीरो टू इन्फानाइट रहती है, यानी ज़ीरो के और इन्फानाइट के बीच में कोई वैल्यू लेगी, और ध्यान रखें बहुत हाई होती है, ये बात आपको जनरली पता ही होनी चाहिए, या शायद स्ट्रक्चर ऑफ एटम में आपने अंदाजा भी लगाया था, बट ठीक है, गैसेस के पार्टिकल्स की एनर्जी बहुत ज़्यादा हाई होती है। इसके बाद distance covered by the molecule between the successive collision, यानी कि एक कंटेनर है हमारे पास, एक कंटेनर के अंदर अगर एक गैस का पार्टिकल भाग रहा है, यहाँ पे गैस का पार्टिकल भागा भागा, ऐसे भाग रहा है, ऐसे भाग रहा है, ऐसे भाग रहा है, तो टकरा रहा है, कभी वो दूसरे पार्टिकल से टकरा रहा है, कभी वो कंटेनर की दीवारों से टकरा रहा है, तो उसके दो कोलिजन्स के बीच में जो डिस्टेंस है उसको फ्री पाथ कहते हैं। वो कंटेनर से टकरा रहा है, वो आपस में टकरा रहा है, तो दो कोलिजन्स के बीच में यहाँ पे गया फिर टकरा गया, वो चाहे कंटेनर से टकराया हो चाहे पार्टिकल से टकराया हो, लेकिन दो कोलिजन के बीच में, दो कोलिजन्स के बीच में जो डिस्टेंस रहता है उस डिस्टेंस को हम लोग फ्री पाथ कहते हैं, ठीक है ना, फ्री पाथ कहते हैं। And mean of all the free path is known as mean free path. अब ये सारे पाथ जो होंगे, जैसे कि थोड़ा सा समझो, ये कंटेनर है और इसका फॉर्मूला भी आएगा आगे, और यहाँ पे एक ये कंटेनर क्लोज्ड है, ठीक है ना, ये कंटेनर क्लोज्ड है, ये गैस का पार्टिकल टकराया, यहाँ पे किसी पार्टिकल से टकरा के यहाँ चला गया, कंटेनर से टकराया यहाँ चला गया, फिर यहाँ चला गया, फिर यहाँ चला गया, ऐसे करके पार्टिकल टकराए जा रहा है। ये एक्स वन है मान लो, ये एक्स टू है मान लो, ये एक्स थ्री है, ये एक्स फोर है, ये एक्स फाइव है, ये एक्स सिक्स है, ये सारे इनके फ्री पाथ्स है। कैसे?
इस कोलिजन और इस कोलिजन के बीच का distance is called free path, इसके और इसके बीच का distance free path, free path, free path. तो ये क्या है, फ्री पाथ है। फ्री पाथ मतलब दो कोलिजन्स के बीच का जो डिस्टेंस होता है, दो कोलिजन्स के बीच का जो डिस्टेंस होता है उसको फ्री पाथ कहते हैं। अब ऐसे तो बहुत सारे फ्री पाथ होंगे, x one, x two, x three, तो इन सब का जो मीन होगा, जो एवरेज होगा, उसको हम एवरेज फ्री पाथ यानी कि मीन फ्री पाथ कह देंगे, ठीक है ना। ये बात भी आपको ध्यान रखनी है। इसके बाद the number of collision per unit volume, हमेशा एक बात ध्यान रखना, एक कंटेनर में जो number of collisions per unit volume हो रहे हैं, पर यूनिट टाइम नहीं, पर यूनिट वॉल्यूम, कि एक लीटर में अगर 50 कोलिजन हो रहे हैं तो वो कोलिजन 50 ही रहेंगे, वो कांस्टेंट रहेंगे, क्योंकि नंबर अगर आप टेम्परेचर बढ़ा भी दोगे तो बस फर्क ये होगा कि पार्टिकल्स ज्यादा कोलाइड नहीं होंगे, पार्टिकल्स जल्दी जल्दी कोलाइड होने लग जाएंगे <coughs> जिसकी वजह से number of collisions per unit volume same रहेंगे, बस कोलिजन जो है वो जल्दी होने लग जाएंगे। तो number of collisions per unit volume same रहेंगे। और सेवंथ पॉइंट जो कि एक एजम्पशन है, प्रॉपर एजम्पशन आपको पता है, there is no attraction और repulsion between the particles of gas. आप सब जानते हो, मैं हमेशा से एक लाइन देता आया हूं, एक लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है और वो है जिसका कोई नहीं होता ना, उसका van der Waals force of attraction होता है। आपको मैंने ये शायद पहले बताया है कि दुनिया के हर दो पार्टिकल्स के बीच में, गैस के, सॉलिड के, लिक्विड के, जो भी माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल्स होते हैं, सब में एक अट्रैक्शन तो जरूर होती है, जिसको हम van der Waals force of attraction कहते हैं। कुछ गैसेस में तो और भी अट्रैक्शंस हैं, like dipole dipole, dipole induced dipole, London forces, लेकिन दुनिया में कोई भी दो पार्टिकल्स के बीच में चाहे कोई और अट्रैक्शन हो चाहे ना हो, लेकिन एक अट्रैक्शन जरूर होती है जिसे हम van der Waals force of attraction कहते हैं। तो इसलिए ये बोल देना कि पार्टिकल्स के बीच में देयर इज नो अट्रैक्शन और रिपल्शन, ये एक एजम्पशन है, ऐसा होता नहीं है। बट वो अट्रैक्शन और वो रिपल्शन इतना कम होता है कि हम उसे इग्नोर कर सकते हैं, हम उसको, हम ऐसा मान सकते हैं कि वो नहीं है। और इसीलिए मैंने कहा था गैसेस को पढ़ना बहुत ईजी भी है। एंड लास्ट पॉइंट कि जो ग्रेविटेशनल फोर्स है वो बहुत ही कम होगा पार्टिकल्स में, क्योंकि आपको पता है gravitational force is directly proportional to mass of the particle, है ना। आई होप आपको याद हो कि जो ग्रेविटेशनल फोर्स होता है एफ, वो होता है जी इंटू में एम वन इंटू में एम टू अपॉन में डी स्क्वायर। अब इनके बीच में जो मास है, डी डिस्टेंस तो वेरी कर रहा है, लेकिन जो मास है एम, वो बहुत छोटा है। एक गैस के पार्टिकल का जो मास है वो काफी ज्यादा छोटा होता है, जिसकी वजह से आप उनके बीच की ग्रेविटेशनल फोर्स को इग्नोर कर सकते हो। आपको पता भी है गैसेस पे ग्रेविटेशनल फोर्स का इंपैक्ट उतना है नहीं, तभी वो हर तरफ जाती हैं, भागती हैं, ऊपर भी चली जाती है, कंटेनर खोल दोगे तो भाग जाएंगी। तो ग्रेविटेशनल फोर्स का जो इंपैक्ट है उनके ऊपर वो काफी कम है, काफी लेस है। ये बात भी आपको ध्यान रखनी होगी, ठीक है जी। तो ये सारा खेल जो है वो चलता रहेगा। ओके, अब ये सारी बातें आपको अपने ध्यान में रखनी है, तभी आप आगे समझ पाओगे, ठीक है। अब हम आगे एक बहुत बहुत यहाँ से मेनली चैप्टर शुरू होता है। ये तो एजम्पशंस हैं, ये तो लाइक आपको अगर याद हो motion in a plane, projectile motion को पढ़ने के लिए कुछ एजम्पशंस हमने मान ली थी कि धरती घूमती नहीं है, जी की वैल्यू कांस्टेंट है, अर्थ फ्लैट है, एंड ऑल एंड ऑल। ऐसे यहाँ पे भी हमने ये जो चीज़ें हैं वो एज्यूम की ताकि ये चैप्टर आगे जाके हमारा बहुत अच्छा फ्लो ले सके, ठीक है जी। चलिए चैप्टर शुरू यहाँ से होता है, चैप्टर शुरू यहाँ से होता है और टॉपिक का नाम है हमारे पास degree of freedom. Degree of freedom. अब ये डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या है, आओ जरा समझें। फ्रीडम का मतलब आप सबको पता है आज़ादी होता है, थोड़ा ज़्यादा भावुक नहीं हो जाऊंगा मैं, लेकिन नेल्सन मंडेला जी ने कहा था कि सबके लिए आज़ादी का मतलब अलग अलग है। आपके लिए आज़ादी का मतलब अलग हो सकता है, मेरे लिए आज़ादी का मतलब अलग हो सकता है, मेरे बच्चे के लिए आज़ादी का मतलब अलग हो सकता है, मेरी मदर के लिए आज़ादी का मतलब अलग हो सकता है। नेल्सन मंडेला जी ने कहा था कि जब वो छोटे थे तो उनके लिए आज़ादी का मतलब था कि वो अपने घर से निकल पाएँ, अपने दोस्तों के साथ जा पाएँ, अलग अलग जगहों पे घूम पाएँ, एटलीस्ट उन्हें घर से बाहर जाने की आज़ादी हो। लेकिन जब बड़े हुए तो उनको समझ में आया कि ब्लैक और वाइट लोगों में कैसे भेदभाव हो रहा था और उनके लिए आज़ादी का मतलब ही बदल गया। बिल्कुल ऐसे ही हमारे लिए, मेरे लिए आज़ादी का मतलब अलग हो सकता है कि मैं यूट्यूब पे जो चाहूँ पढ़ा सकूँ, मेरे मन में जो आए मैं बोल सकूँ, मैं जो चाहूँ खा सकूँ पी सकूँ। लेकिन हो सकता है आपके में शायद आज़ादी का मतलब कुछ और हो कि मेरी मदर मुझे पढ़ाई के लिए तंग ना करें, मैं आज़ाद हो जाऊँ। ऐसे ऐसे करके सबके लिए आज़ादी का मतलब मतलब अलग हो सकता है। लेकिन गैसेस के लिए आज़ादी का मतलब क्या है, वो जिस डायरेक्शन में चाहें वो जा पाए। अब उनके पास कितनी डायरेक्शंस में जाना का अनुमति है, एक पार्टिकल के लिए गैस के कितनी डायरेक्शन में जाने की उसको अनुमति है, इसको डिग्री ऑफ फ्रीडम कहा जाता है। आओ जरा पढ़ें। Degree of freedom for a dynamic system. यहाँ पर डायनामिक सिस्टम का मतलब ऑब्वियस सी बात है एक ऐसा सिस्टम जिसके अंदर कुछ हिल रहा है, ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे गैसेस की बात हो रही है। Is the number of directions in which it can move freely और the number of coordinates required to describe the complete position and configuration of the system. यानी कि अगर मुझे यह बोलना है कि एक गैस का पार्टिकल तीन अलग अलग कोऑर्डिनेट्स में घूम सकता है, एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और जेड एक्सिस। अगर मैं ऐसा कहता हूं कि कोई गैस का पार्टिकल तीन कोऑर्डिनेट्स में घूम सकता है, एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और जेड एक्सिस, तो मैं कह दूंगा उसके डिग्री ऑफ फ्रीडम तीन हो गए, क्योंकि वो तीन अलग अलग कोऑर्डिनेट्स में घूम सकता है। अच्छा, एक गैस का particle X axis, Y axis, Z axis के साथ साथ क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज अपने ही एक्सिस पे घूम रहा है, तो वो डिग्री ऑफ फ्रीडम पांच। मतलब कोई भी गैस का पार्टिकल कितनी अलग अलग डायरेक्शंस में ऑसिलेट, मूव कर सकता है, या मुझे कितनी एक्सेस, कितने कोऑर्डिनेट एक्सेस देने होंगे उसकी पूरी की पूरी कॉन्फ़िगरेशन को समझाने के लिए, इसको हम लोग डिग्री ऑफ फ्रीडम कहते हैं। अब इंटरेस्टिंग बात यह है, जिसमें हमें लगभग लगभग आधा घंटा लगेगा अभी या 20 मिनट तो लगेंगे, डिग्री ऑफ फ्रीडम निकालते कैसे हैं, किसी गैस के लिए डिग्री ऑफ फ्रीडम कैसे निकालते हैं। तो अब यहाँ पे हमें समझना है कि पहले बात तो डिग्री ऑफ फ्रीडम को हम लोग एफ से दिखा रहे हैं, कई किताबें इसे कैपिटल ए से भी दिखा देती हैं, हम यहाँ पे इसे एफ से दिखा रहे हैं। अच्छा, ऑल्सो अगर मुझे डिग्री ऑफ फ्रीडम किसी भी गैस का निकालना हो तो इसका फॉर्मूला होता है थ्री एन माइनस में आर। अगर मुझे किसी भी गैस का डिग्री ऑफ फ्रीडम निकालना हो तो इसका फॉर्मूला होता है थ्री एन माइनस आर। अब ये थ्री एन माइनस आर में एन क्या है, where N is, where N is number of particles in one molecule, in a molecule. एक मॉलिक्यूल में कितने पार्टिकल हैं, कितने एटम हैं, आप ऐसा कह सकते हो। और आर यहाँ पे है नंबर ऑफ रिलेशंस या नंबर ऑफ इंडिपेंडेंट रिलेशंस। यहाँ पे आर जो है वो नंबर ऑफ रिलेशंस है। नहीं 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 नहीं, ये वो रिलेशन नहीं, अबे सिंगल लोग हो तुम बे, ये वो रिलेशन नहीं है बे, और होंगे भी तुम्हें क्या लेना देना, तुम क्यों चिढ़ रहे हो, तुम तो सिंगल हो। ये आर नंबर ऑफ रिलेशंस वो नहीं है, ये क्या है मैं आपको बताऊंगा। लेकिन डिग्री ऑफ फ्रीडम निकालने का कितना प्यारा और छोटा सा फॉर्मूला है, which is three N minus R. N is number of molecules, a number of atoms या number of particles in a molecule. समझा रहा हूँ, जैसे O2 है उसमें दो है तो एन की वैल्यू दो हो जाएगी, O3 है ओजोन है उसमें थ्री हो जाएगी, है ना। जैसे कि CO2 है उसमें तीन पार्टिकल है, एक कार्बन है दो ऑक्सीजन है तो थ्री हो जाएगा। जैसे कि मान लो मीथेन गैस है सी एच फोर है तो यहाँ पे चार कार, चार हाइड्रोजन है एक कार्बन तो पाँच हो जाएगा। लेकिन नंबर ऑफ रिलेशंस क्या है ये मैं आपको समझाता हूँ। इसको नंबर ऑफ रिलेशंस या नंबर ऑफ इंडिपेंडेंट रिलेशन भी कह सकते हैं। कई बच्चे होते हैं जैसे नंबर ऑफ बॉन्ड्स कह देते हैं, uh, मेरे अकॉर्डिंगली नंबर ऑफ बॉन्ड्स बिल्कुल भी नहीं है। कई टीचर भी इसे नंबर ऑफ बॉन्ड्स कह देते हैं, बट नंबर ऑफ बॉन्ड्स नहीं होता है। मैं आपको समझाऊंगा क्यों नंबर ऑफ बॉन्ड्स नहीं होता है। लेकिन अब हमें डिग्री ऑफ फ्रीडम अलग अलग गैस के लिए निकालनी है, जैसे कि फॉर मोनो एटॉमिक गैस, एक मोनो एटॉमिक गैस के लिए, मोनो एटॉमिक गैस बोले तो जैसे कि ऐसी गैसेस जो सिंगल एटम से मिलके बनी हो, जैसे कि हीलियम गैस है, जैसे कि नियॉन गैस है, जैसे कि आर्गन है। जनरली सारी नोबल गैसेस जो है वो ही यहाँ पे आते हैं बिकॉज वही मोनो एटॉमिक होती हैं, बाकी सारी गैसेस डाई या ट्राई एटॉमिक ही हैं, ठीक है ना। आओ अब इनमें अगर हम मुझे डिग्री ऑफ फ्रीडम निकालना हो तो डिग्री ऑफ फ्रीडम निकालने का फॉर्मूला थ्री एन माइनस में आर होता है। अब यहाँ पे थ्री एन में एन क्या है, एन है नंबर ऑफ रिलेशंस, है ना, sorry number of particle, sorry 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 N क्या है, नंबर ऑफ पार्टिकल। अब ये मोनो एटॉमिक गैस है तो हीलियम में तो एक ही पार्टिकल है हीलियम, अरे मोनो एटॉमिक मतलब एक ही एटम ना, तो एन की वैल्यू थ्री हो गई। अब नंबर ऑफ रिलेशंस की बात करें तो नंबर ऑफ रिलेशन भी यहाँ पे एक ही, अरे यार एक अकेला पार्टिकल थोड़ी ना आपस में रिश्ता बना सकता है, कोई इतना सिंगल नहीं। हाँ, तुम्हारे साथ ऐसा भले हो सकता होगा कि भाई तुम आ, इतने ज़्यादा सिंगल हो कि अपने ही आप को मैसेज भेज रहे हो, अपने आप का एक ग्रुप बना लिया, उसी में अपने आप को मैसेज भेज रहे हो कि hello morning, hello good night, hello खाना खाया मेरे बाबू ने। अपने आप को सोचो यार, कोई इतना सिंगल हो जो अपने आप ही को मैसेज भेज रहा हो, ऐसा नहीं होता है बेटा। मतलब हो भी सकता है आपके साथ, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है। एक अकेला एटम, एक अकेला एटम जो है वो अपने साथ कोई रिलेशन नहीं बनाएगा, तो यहाँ पे जीरो हो जाएगा। तो इसका मतलब है इसका जो मोनोएटॉमिक गैसेस का जो डिग्री ऑफ फ्रीडम होता है वो थ्री होता है। मोनोएटॉमिक गैसेस का डिग्री ऑफ फ्रीडम होता है वो थ्री होता है, which is X Y Z, या आप ऐसे कैसे भी समझ लो, ठीक है ना। लेकिन अगर मैं यहीं पे डायटॉमिक गैसेस की बात करूं तो आपको थोड़ा और समझ में आएगा। मान लो मैं बात करता हूं फॉर डायएटॉमिक गैसेस, अगर मैं डायटॉमिक गैसेस की बात करूं, डायटॉमिक गैसेस में कौन आ गया, जैसे O2 आ गया, जैसे कि Cl2 आ गया, जैसे कि N2 आ गया, ये सारी गैसेस हमारे लिए डायटॉमिक हैं जिनमें दो एटम हैं। अब अगर मैं यहाँ पे डिग्री ऑफ फ्रीडम निकालता हूँ तो डिग्री ऑफ फ्रीडम का फॉर्मूला वही है हमारे पास थ्री एन माइनस में आर। अब यहाँ पे एन क्या है, अगेन एन यहाँ पे है number of particles in a molecule. तो यहाँ पे जैसे O2 में दो है, Cl2 में दो है, N2 में दो है, तो यहाँ पे जो नंबर ऑफ पार्टिकल्स हो जाएंगे वो दो हो जाएंगे, माइनस में आर। अब नंबर ऑफ रिलेशन, अब कॉमन सेंस की बात है, O और O आपस में एक रिलेशन बना सकता है O O के साथ। अगर ये नंबर ऑफ बॉन्ड्स होता तो सोचो O और O के बीच में तो दो बॉन्ड होते हैं, ये नंबर ऑफ बॉन्ड्स नहीं होते हैं, नंबर ऑफ रिलेशंस होते हैं। ऑक्सीजन ऑक्सीजन के साथ एक रिश्ता बना सकता है, नाइट्रोजन नाइट्रोजन के साथ एक रिश्ता बना सकता है, क्लोरीन क्लोरीन के साथ एक रिश्ता, और, और क्या होगा, ये इससे एक रिश्ता बनाएगा, है ना। अब वो रिश्ता क्या कहलाता है वो सब आप छोड़ दो कि वो आयनिक है या कोवलेंट है, वो आप छोड़ दो, क्योंकि यहाँ पे नंबर ऑफ बॉन्ड्स की बात ही नहीं हो रही, यहाँ पे रिलेशन की बात हो रही है कि ऑक्सीजन ऑक्सीजन से एक रिश्ता बना पाएगा। तो नंबर ऑफ रिलेशन यहाँ पे वन हो जाएंगे। अब यहाँ पे सिक्स माइनस वन तो कुल मिला के यहाँ पे फाइव हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारे पास जो डायटॉमिक गैसेस हैं उसके लिए यहाँ पे ये फाइव आ जाएगा, ठीक है ना। अच्छा, अब हम यहाँ पे दो एग्जाम्पल और करेंगे, आपको ये बहुत आसान तरीके समझ में आ जाएगा। जैसे कि अगर मैं बात करूं फॉर ट्राई एटॉमिक गैसेस, अगर मैं ट्राई एटॉमिक गैसेस की बात करूं, अब ट्राई एटॉमिक गैसेस में दो ऑप्शंस होते हैं, ये बात आप ध्यान रखना। इसमें दो ऑप्शन होते हैं, पहला होता है फॉर लीनियर गैस या लीनियर मॉलिक्यूल, लीनियर मतलब कि बच्चों ट्रायटॉमिक तो हो लेकिन वो एक ही लाइन में हो, जैसे कि इसका सबसे अच्छा एग्जांपल CO2 है। इसका सबसे अच्छा एग्जांपल CO2 है। आई होप आपको पता हो CO2 की हाइब्रिडाइजेशन sp2 होती है और इसकी शेप जो है वो लीनियर होती है। इसका सबसे अच्छा एग्जांपल Cl2 या फिर BeCl2 के वेपर्स, या फिर BeCl2 के वेपर्स। ये ट्रायटॉमिक हैं, आप देख सकते हैं इनमें तीन तीन एटम्स हैं, लेकिन ये लीनियर हैं। तो लीनियर के लिए क्या होगा? अब लीनियर और नॉन लीनियर से क्या फर्क पड़ेगा? तो आंसर है लीनियर और नॉन लीनियर से सिर्फ और सिर्फ फर्क पड़ेगा नंबर ऑफ रिलेशंस में। कैसे आओ, सबसे पहले बात तो डिग्री ऑफ फ्रीडम का फॉर्मूला हमारे पास है थ्री एन माइनस में आर। डिग्री ऑफ फ्रीडम का फॉर्मूला है थ्री एन माइनस में आर. अब इनमें से कोई भी एक गैस अगर लेट्स से CO2। अब CO2 में हमारे पास जो शेप होती है, अगर आपको याद हो केमिकल बॉन्डिंग, तो इसकी लीनियर शेप होती है because of sp2 hybridize, sorry, because of sp hybridization. अब इसमें नंबर ऑफ रिलेशंस कितने बनेंगे वो हम देखेंगे, लेकिन सबसे पहले नंबर ऑफ पार्टिकल्स तो आपको क्लियरली पता है तीन है, बिकॉज ट्रायटॉमिक गैस की बात हो रही है। लेकिन अब जल्दी से मुझे कमेंट सेक्शन पे नंबर ऑफ रिलेशंस बताओ। यहाँ टाइम स्टैम्प प्लीज लिख देना, 22 मिनट हो रहे हैं, मेरी रिक्वेस्ट है टाइम स्टैम्प जरूर लिखना। 22 मिनट हो रहे हैं, आई रिक्वेस्ट 22 मिनट की टाइम स्टैम्प बना के लिख दो कि इसके डिग्री ऑफ फ्रीडम कितने हैं, ओ इसके नंबर ऑफ रिलेशंस कितने बनेंगे, नंबर ऑफ रिलेशंस कितने बनेंगे। <clears throat> हम्म, जल्दी जल्दी लिख दो प्लीज। ठीक है जी, आई होप आप लोगों ने नंबर ऑफ रिलेशंस यहाँ पे 2 लिखे हो। आई होप आप लोगों ने नंबर ऑफ रिलेशंस यहाँ पे 2 लिखे हो। कैसे? एक रिलेशन ऑक्सीजन कार्बन से बनाएगा और एक रिलेशन ये वाला ऑक्सीजन कार्बन से बनाएगा, लेकिन ये वाला ऑक्सीजन इस वाले ऑक्सीजन से डायरेक्ट रिलेशन नहीं बना सकता बिकॉज बीच में कार्बन आ गया है। तो ये वाला ऑक्सीजन इस वाले ऑक्सीजन से रिश्ता नहीं बना सकता बिकॉज बीच में कार्बन है, और इसीलिए लीनियर मॉलिक्यूल में जो नंबर ऑफ रिलेशंस आएंगे वो 2 आएंगे। 3 3 9 आ गया, 9 में से 2 गए तो डिग्री ऑफ फ्रीडम इसका 7 आ जाएगा। लेकिन सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि अगर मैं यही काम फॉर बी पार्ट बना के फॉर नॉन लीनियर ट्रायटॉमिक में बात चल रही है, लेकिन नॉन लीनियर में बात चले, जैसे कि H2O के वेपर्स, इसका बेस्ट एग्जांपल है H2O vapours, H2O vapours. Obviously बात है, मैं यहाँ पे H2O vapour लिख रहा हूँ, अगर आप समझ जाना ये पढ़ाई गैसेस के लिए हम लोग कर रहे हैं, तो H2O लिक्विड फॉर्म में होगा तो काम नहीं होगा, H2O vapour की फॉर्म में होगा तो काम हो जाएगा। ऐसे ही ओजोन है ना, ये सब इसके एग्जाम्पल हैं। कोई भी एक एग्जाम्पल ले लो, H2O vapour ले लो, H2O ओजोन ले लो। अब ओजोन में, ओजोन का स्ट्रक्चर आई होप आप सबको पता हो, ये हम लोगों ने केमिकल बॉन्डिंग में बनाया हुआ है। <coughs> सॉरी <coughs> हाँ, अब यहाँ पे मैं इसके लिए डिग्री ऑफ फ्रीडम निकालूंगा। फॉर्मूला है थ्री एन माइनस आर, है ना।
नंबर ऑफ पार्टिकल तीन है, कोई भी बता दे। लेकिन सबसे इंटरेस्टिंग चीज क्या है? सबसे इंटरेस्टिंग चीज यहाँ पे आर है, सबसे इंटरेस्टिंग चीज यहाँ पे आर है। अब आप मुझे दोबारा से 24 मिनट, साढ़े चौबीस मिनट की टाइम स्टैम्प देके प्लीज ये वाला आंसर दे देना, रिक्वेस्ट है कि कितने डिग्री और कितने नंबर ऑफ इंडिपेंडेंट रिलेशंस यहाँ पे बनेंगे, जल्दी से बताओ। अगेन अगर नंबर ऑफ बॉन्ड्स होता तो फिर अलग आंसर होता ना, आप समझो यहाँ पे तो बॉन्ड फिर चार है, पर हमने यहाँ पे आर क्या लिया है, टू लिया है। जल्दी से बता दो भाई इंडिपेंडेंट रिलेशंस कितने बनेंगे। मैं पिंक कलर से ये रिलेशन दिखा देता हूँ, फिर मैं हटा दूंगा। आई होप आपने टाइम स्टैम्प पे आंसर दे दिया है। तीन रिलेशंस, पहला पहला रिलेशन ऑक्सीजन और ऑक्सीजन के बीच में बनेगा, दूसरा रिलेशन ऑक्सीजन और ऑक्सीजन के बीच में बनेगा, और तीसरा रिलेशन इस वाले ऑक्सीजन और इस वाले ऑक्सीजन के बीच में बन जाएगा, बिकॉज वो यहां से रिश्ता बना सकते हैं क्योंकि ऑक्सीजन बीच में नहीं है। ये सुनने में वैसे बहुत अजीब से लग रही बात है, लेकिन बीच में ऑक्सीजन नहीं है तो साइड से रिश्ता बना सकते हैं बच्चों, और इसलिए इंडिपेंडेंट रिलेशन जो आएंगे यहाँ पे वो तीन आ जाएंगे। इंडिपेंडेंट रिलेशन जो यहाँ पे आ जाएंगे वो तीन आ जाएंगे। अब तीन तीन नौ और तीन गए तो बच्चों छह यहाँ पे डिग्री ऑफ फ्रीडम आ जाएगा। तो अल्टीमेटली कहने का मतलब ये है कि डिग्री ऑफ फ्रीडम सिर्फ इसी बात पर डिपेंड नहीं करता कि आप मोनोएटॉमिक हैं, डायटॉमिक हैं या ट्रायटॉमिक हैं, ये इस बात पे भी डिपेंड करता है, ज़्यादा डिपेंड करता है बल्कि कि आपके नंबर ऑफ इंडिपेंडेंट रिलेशंस कितने होंगे, ठीक है ना। तो ये हुआ डिग्री ऑफ फ्रीडम। अब डिग्री ऑफ फ्रीडम के जस्ट बाद हम लोग एक बहुत इंपॉर्टेंट डेरिवेशन पर चलेंगे। मेरा यकीन मानिएगा इसी डेरिवेशन के ऊपर आगे का पूरा चैप्टर बेस्ड है। मेरा यकीन मानिएगा इसी डेरिवेशन के ऊपर आगे का पूरा का पूरा चैप्टर बेस्ड होगा। लेकिन उससे पहले आप प्लीज अपना डिग्री ऑफ फ्रीडम थोड़ा पक्का कर लीजिए। अगर डिग्री ऑफ फ्रीडम पक्का नहीं हुआ तो आगे की चीजें में दिक्कत आएगी। हम क्यों, देखो मैं हमेशा आ, ये मानता हूं कि कुछ चैप्टर्स में एनसीईआरटी ने गड़बड़ी की है। गड़बड़ी मतलब गड़बड़ी नहीं की है, मतलब चीज़ों को सही ऑर्डर में नहीं पढ़ा लिखा हुआ। इसलिए मैं हमेशा डिग्री ऑफ फ्रीडम को पहले करवाता हूं और उसके बाद मैं प्रेशर के डेरिवेशन भी पहले करवाता हूं, उसके बाद मैं काइनेटिक इंटरप्रिटेशन में जाता हूं। वो आप समझ जाओगे कि मैं ऐसा क्यों करता हूं। लेकिन डिग्री ऑफ फ्रीडम को पहले आप समझें, उसके बाद ही प्लीज आप आगे बढ़ें और अगली नई डेरिवेशन पे चले, which is pressure of a gas in closed container. एक कंटेनर का क्लोज, अच्छा इससे पहले हम ऐसा करते हैं, सॉरी, एक और चीज पढ़ते हैं विच इज लॉ ऑफ, तो ज्यादा मजा आएगा, लॉ ऑफ इक्वी पार्टीशन of energy. इससे पहले हमें यह पढ़ेंगे ना तो ज्यादा मजा आएगा। अब law of equipartition of energy क्या कहता है, मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं। सवाल ये है कि एक गैस है जिसके पास मान लो अभी थोड़ी देर के लिए थ्री डिग्री ऑफ फ्रीडम है, ठीक है ना, यानी वो तीन अलग अलग डायरेक्शन में उसका पार्टिकल घूम सकता है। For a gas let us assume कि तीन डिग्री ऑफ फ्रीडम्स है। अब अगर एक गैस के पास टोटल एनर्जी 600 जूल है, 600 जूल, अगर एक गैस के पास टोटल एनर्जी 600 जूल्स है और वो तीन डिग्री ऑफ फ्रीडम में घूम सकता है, तो law of equipartition of energy कहता है कि उसके पास हर डिग्री ऑफ फ्रीडम में 200, 200 और 200 जूल एनर्जी हो जाएगी। आई रिपीट, अगर एक गैस है और उस गैस के पास टोटल एनर्जी 600 जूल्स है तो उस गैस के पार्टिकल के पास 200 जूल, 200 जूल, 200 जूल हर डिग्री ऑफ फ्रीडम हो जाएगा। मान लो इसी गैस के पास जिसकी टोटल एनर्जी 600 जूल है और उसके पास 6 डिग्री ऑफ फ्रीडम्स है, जैसे कि अभी ट्राई एटॉमिक गैसेस में नॉन लीनियर में आए थे, तो उसके पास हर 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 डायरेक्शन में 100, 100, 100, 100, 100 और 100 जूल हो जाएगा। अल्टीमेटली द पॉइंट इज कि अगर एक गैस है और वो जितने भी डिग्री ऑफ फ्रीडम में घूम रही होगी तो law of equipartition of energy कहता है कि उसके हर एक डिग्री ऑफ फ्रीडम में जो एनर्जी होगी वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड होगी। तो law of equipartition of energy क्या कहता है कि energy of particles of gas, energy of particles of gas is equally is equally distributed, is equally distributed in each degree of freedom, in each degree of freedom. हर एक डिग्री ऑफ फ्रीडम में पार्टिकल जो होगा वो इक्वल एनर्जी लेके चल रहा होगा। लेट अस सपोज, मान लेते हैं एक गैस तीन अलग अलग एक्सिस में घूम सकती है, एक्स, वाई और जेड में। एक ऐसा एक, एक ऐसा एक बात लेट कर लेते हैं कि let us assume that a gas particle has three degree of freedoms, has three degree of freedom. मैं शॉर्ट में लिख देता हूं यहां, जो कि है, जो कि है एक्स वाई एंड जेड, जो कि है एक्स वाई एंड जेड, ठीक है ना, जो कि क्या क्या है, एक्स है, वाई है और जेड है। तो ये बात आप ध्यान रखिएगा कि जो एनर्जी होगी एक्स एक्सिस में, जो एनर्जी होगी वाई एक्सिस में और जो एनर्जी होगी जेड एक्सिस में, वो आपस में बराबर हो जाएगी। Let us suppose कि एक गैस का पार्टिकल तीन अलग-अलग डिग्री ऑफ फ्रीडम में घूम सकता है, एक्स, वाई और जेड। तो according to law of equipartition of energy, X axis, Y axis और जेड एक्सिस, इन तीनों में जो एनर्जी रहेगी वो सेम इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होगी, इक्वली जाएगी। सबसे पहली बात तो ये है, सबसे पहली बात तो ये है। दूसरी बात, अब मैं आपसे एक बहुत प्यारा सवाल पूछ रहा हूं, इस सवाल पे बहुत कम बच्चे और टीचर ध्यान देते हैं, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। क्या एक गैस के पार्टिकल के पास भले बहुत सारी एनर्जी होती होंगी, kinetic energy, potential energy, rotational energy, ये हमने थर्मोडायनेमिक्स में पढ़ा भी है, लेकिन अगर आपको ये वाला पॉइंट याद हो जहां पे हमने एक बात एज्यूम की थी और वो ये थी कि देयर इज नो अट्रैक्शन और नो रिपल्शन, पार्टिकल में कोई अट्रैक्शन और कोई रिपल्शन नहीं है। अब अगर हम पार्टिकल के बीच में कोई अट्रैक्शन और कोई रिपल्शन नहीं है ये एज्यूम कर चुके हैं, तो इसका मतलब ये है कि पार्टिकल के पास कोई भी पोटेंशियल एनर्जी तो होगी नहीं। अब अगर कोई पोटेंशियल एनर्जी नहीं है तो क्या यहाँ पे मुझे एक नोट का पॉइंट लिखना सही रहेगा, जो कि अगेन पूरे चैप्टर में आपको काम आएगा। वो क्या है कि if there is no attraction और repulsion between particles, if there is no attraction और repulsion between particles, then अगर पार्टिकल्स के बीच में कोई अट्रैक्शन और कोई रिपल्शन नहीं है, then there is no potential energy, तो कोई पोटेंशियल एनर्जी नहीं होगी, तो जो हमारी टोटल एनर्जी होगी वो हमारी एक्चुअली में काइनेटिक एनर्जी ही हो जाएगी। तो जो हमारी टोटल एनर्जी होगी, जो भी हमारी टोटल एनर्जी होगी वो हमारी बेसिकली काइनेटिक एनर्जी ही होगी, यानी काइनेटिक एनर्जी ही टोटल एनर्जी है और टोटल एनर्जी ही काइनेटिक एनर्जी है, because there is no potential energy in kinetic theory of gases, because particles के बीच में हमने अट्रैक्शन और रिपल्शन को जीरो मान लिया है। अब अगर पार्टिकल्स में कोई अट्रैक्शन और कोई रिपल्शन नहीं है तो अल्टीमेटली घूम फिर के हम उसी बात पे आ जाएंगे कि भाई पोटेंशियल एनर्जी है ही नहीं और सिर्फ और सिर्फ उसके पास काइनेटिक एनर्जी है। ठीक है, ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है। अब हम लोग चलते हैं, ये वाला पॉइंट अगर आप समझ गए हो तो अब हम आगे चल सकते हैं एंड वो वो चीज़ है कि भाई प्रेशर कैसे निकालें, है ना, प्रेशर कैसे निकालें। चलिए चलिए चलिए, बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट डेरिवेशन होने वाली है ये, इस चैप्टर की नींव है बेसिकली ये, और वो है प्रेशर of gas in a closed container. एक क्लोज्ड कंटेनर में एक गैस कितना प्रेशर एग्जर्ट कर रही है, ये हम लोगों को कैलकुलेट करना है। इसके लिए हम लोग लेट कर लेते हैं कि हमारे पास एक कंटेनर है और इस कंटेनर में एक गैस का पार्टिकल, ये कंटेनर है, इस कंटेनर की जो चौड़ाई है वो x है, इस कंटेनर की जो ऐसे लंबाई कह लो जो भी कह लो x है, और यहाँ पे और ये थ्री डायमेंशनल ऑब्वियस बात है, तो इसका जो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है वो ए है, मतलब जिस फेस पे हम सामने से देख रहे हैं वो ए है, एल इंटू बी ए है, और ये लंबाई एक्स मान लो, ठीक है ना। अब इसके अंदर एक गैस का पार्टिकल, यहाँ से एक गैस का पार्टिकल दौड़ता है दौड़ता है दौड़ता है और जाता है जाता है जाता है और टकराता है, और टकरा के ऑब्वियस बात है वापस आ जाता है। अब अगर मान लो ये गया था we x velocity से, अभी मैं इसको we x क्यों बोल रहा हूँ, बिकॉज अभी मैं गैस के पार्टिकल को एक्स डायरेक्शन में एज्यूम कर रहा हूँ। तो जब ये टकरा के वापस आएगा तो आपको मन ही मन में येस और नो बोलना है, क्या इसकी वेलोसिटी we एक्स ही होगी। अब ये ऑब्वियस है कि एक तरफ प्लस तो एक तरफ माइनस, लेट से मैं जाती बार वाले को माइनस और आती बार वाले को प्लस दे रहा हूँ, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, आप जाती बार वाले को प्लस आती बार वाले को माइनस लो, लेकिन फर्क इस बात से पड़ता है कि क्या आपको ये समझ में आया कि दोनों की वेलोसिटी जाती बार और टकराने के बाद सेम क्यों होगी। सेम इसलिए होगी बिकॉज अभी पीछे हमने ये एज्यूम कर लिया है कि जो गैसेस के पार्टिकल्स हैं उनके बीच में जो भी कोलिजन हो रहा है वो इलास्टिक है। अब अगर कोलिजन इलास्टिक है तो पार्टिकल टकराएगा और सेम टकराएगा और बिल्कुल सेम वेलोसिटी वापस आ जाएगा, because if collision is elastic so there is no change in the velocity. तो यहाँ पे हो जाएगा। अब हमें प्रेशर की डेरिवेशन करनी है। आप सोच रहे हो कि प्रेशर का फॉर्मूला तो फोर्स अपॉन एरिया होता है, यस वो तो होता ही है, पर वो सॉलिड के लिए भी होता है, लिक्विड के लिए भी होता है, गैसेस के लिए भी होता है। हम यहाँ पे सिर्फ गैसेस के लिए कोई यूनिक, कोई अलग फॉर्मूला डिराइव करने वाले हैं। फोर्स अपॉन एरिया जो फॉर्मूला आया था वो तो परिभाषा से यानी कि डेफिनेशन से आया था। चलिए आइए सबसे पहले इस डेरिवेशन को शुरू करेंगे हम लोग। तो हम यहाँ पे निकालेंगे चेंज इन, <clears throat> बहुत इंपॉर्टेंट डेरिवेशन ध्यान रखना, change in momentum of particle. एक पार्टिकल का मोमेंटम में चेंज कितना आया, तो फॉर्मूला होता है final momentum minus initial momentum. Final velocity v x है और initial velocity minus v x है, तो माइनस माइनस प्लस, तो हमारा जो चेंज इन मोमेंटम एक पार्टिकल का हो जाएगा, ये एक पार्टिकल का है, तो change in momentum of a particle या ऑफ वन पार्टिकल, ये ये चेंज इन मोमेंटम है। अब बहुत ध्यान सुनना, मैं ये तो एक पार्टिकल के लिए चेंज इन मोमेंटम आया, अब मैं लेट कर रहा हूं कि जो n है वो number of particles per unit volume है। ध्यान सुनना, लेट कर लेते हैं कि ये जो n है ये क्या है कि कितने नंबर ऑफ पार्टिकल्स मेरे पास बैठे हुए हैं कितने नंबर ऑफ पार्टिकल्स मेरे पास बैठे हुए हैं पर यूनिट वॉल्यूम, कितने नंबर ऑफ पार्टिकल्स मेरे पास बैठे हुए हैं पर यूनिट वॉल्यूम। ये जो छोटा एन है ये क्या है, छोटा एन है number of particles per unit volume. I repeat, ये छोटा एन क्या है, number of particles per unit volume है। तो यहां से टोटल नंबर ऑफ पार्टिकल्स क्या आ जाएंगे, टोटल नंबर ऑफ पार्टिकल्स, दोबारा समझ लेते हैं, एन क्या है, number of particles per unit volume. इसका मतलब है एक लीटर में या एक मीटर क्यूब में मेरे पास एन नंबर ऑफ पार्टिकल्स हैं। तो नंबर ऑफ पार्टिकल्स टोटल कितने हो जाएंगे, तो आंसर है एन इंटू में वॉल्यूम। टोटल कितने हो जाएंगे, आंसर है एन इंटू में वॉल्यूम। अब वॉल्यूम क्या होगी भाई इस कंटेनर की, area of cross section A था यानी एल इंटू बी, और लंबाई एक्स है तो एरिया इंटू में एक्स आ जाएगा। तो टोटल नंबर ऑफ पार्टिकल्स मेरे पास एन ए एक्स हो जाएंगे। ये मेरे पास टोटल नंबर ऑफ पार्टिकल्स हो गए, ये मेरे पास टोटल नंबर ऑफ पार्टिकल्स हो गए। मैं दोबारा बोल रहा हूँ, ये एक पार्टिकल का चेंज इन मोमेंटम आया था which is two M V X, और ये क्या हमारे पास एन क्या है, number of particles per unit volume. तो टोटल पार्टिकल्स मेरे पास कितने आ गए, तो टोटल पार्टिकल्स मेरे पास आ गए एन ए एक्स। ठीक है जी। अब अगर ये टोटल पार्टिकल्स आ गए और ये एक पार्टिकल का चेंज इन मोमेंटम था तो मुझे क्या करना होगा, मुझे इसको मल्टीप्लाई कर देना होगा। तो अगर मुझे निकालना है टोटल चेंज इन मोमेंटम, अब अगर मुझे निकालना है टोटल चेंज इन मोमेंटम, तो एक पार्टिकल का चेंज इन मोमेंटम हमारे पास आया था टू एम वी एक्स, ये एक पार्टिकल का चेंज इन मोमेंटम था। अब नंबर ऑफ पार्टिकल हमारे पास एन ए एक्स आ चुके हैं, है ना भाई। तो यहां से फॉर्मूला आ गया हमारे पास two M N A X V X, ये हमारे पास टोटल चेंज इन मोमेंटम आ गया, ये हमारे पास टोटल चेंज इन मोमेंटम आ गया। ठीक है जी। अब हमें निकालना है यहां से फोर्स, फोर्स निकालेंगे तो फोर्स का formula change in momentum upon में टाइम होता है न्यूटन जी के सेकेंड लॉ के हिसाब से। अब टोटल चेंज इन मोमेंटम कितना है, ध्यान सुनेंगे, two M N A X V X, लेकिन जो टाइम लगा है वो कितना है, आंसर है टू टी। जाती बार का टाइम, जाने का टाइम है टी, यहां से यहां तक जाने का टाइम है टी, तो आने और जाने का टाइम कितना हो जाएगा टू टी, बिकॉज जितना टाइम जाने में लगेगा मानते हो उतना ही टाइम आने में भी लगेगा, क्योंकि इलास्टिक कोलिजन है, स्पीड सेम है, तो टू टी हो जाएगा। टू से टू यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा। और एक बहुत ही कमाल की चीज मैं करने वाला हूँ, मतलब कमाल तो नहीं है लेकिन ध्यान सुनना, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे एम आ जाएगा, यहाँ पे एन आ जाएगा, यहाँ पे ए आ जाएगा, यहाँ पे वी एक्स है। अब बचा कौन, एक्स अपॉन टू से टू कैंसिल हो चुका है, तो एक्स अपॉन टी को मैंने अलग से लिख दिया। अब ये एक्स अपॉन टी क्या है, तो x upon T is velocity, तो फोर्स हमारे पास आ जाएगा M N A V X तो है ही, लेकिन एक्स अपॉन टी हमारे पास क्या आ जाएगा, अगेन वेलोसिटी, और ये एक और वेलोसिटी आ गया तो वेलोसिटी इंटू वेलोसिटी, वेलोसिटी का स्क्वायर हो जाएगा, तो M N A V X का स्क्वायर हो जाएगा। ये हमारे पास फोर्स आ गया। अब आप कहोगे हमें प्रेशर निकालना था, अभी तो हम कहाँ पहुंचे हैं, फोर्स पे, बस खत्म होने वाला है, ध्यान से सुनना। अब अगर मुझे प्रेशर निकालना है तो प्रेशर का फॉर्मूला फोर्स अपॉन एरिया होता है, प्रेशर का फॉर्मूला फोर्स अपॉन एरिया होता है। तो उस हिसाब से अगर मैं बात करूं तो प्रेशर का फॉर्मूला है, फोर्स के जगह मैं क्या प्रूफ कर चुका हूं, M N A V X का स्क्वायर अपॉन में ये हमारे पास फोर्स आ चुकी थी, अपॉन में एरिया आ गया, एरिया से एरिया डिवाइड हो गया तो प्रेशर का फॉर्मूला आ गया एम एन वी एक्स का स्क्वायर। अब देखा जाए तो प्रेशर का फॉर्मूला हमारे पास आ चुका है, इसको मैं इक्वेशन फर्स्ट मान लूंगा, लेकिन मुझे ये जो फॉर्मूला है ये अच्छा नहीं लग रहा। आपको लग रहा है क्या? मुझे क्यों नहीं लग रहा मैं आपको बताऊंगा, लेकिन अगर ये फॉर्मूला आपको अच्छा लग रहा है तो बात खत्म हो जाती है, लेकिन अगर आपको ये अच्छा नहीं लग रहा है तो क्यों नहीं लग रहा है ये कमेंट सेक्शन पे जरूर बताइएगा। अगर आपको ये फॉर्मूला अच्छा लग रहा है तो बात यहीं खत्म हो गई, लेकिन अगर आपको ये फॉर्मूला अच्छा नहीं लग रहा है तो क्यों नहीं लग रहा है ये आपको कमेंट सेक्शन पे बताना है। ठीक है जी, मैं वेट कर रहा हूँ, जल्दी से बताओ। मुझे ये फॉर्मूला बिल्कुल पसंद नहीं आ रहा, अब मुझे क्यों नहीं आ रहा मैं बताऊंगा, बट आपको क्यों नहीं आ रहा अब ये बताइएगा। हाँ, टाइम स्टैम्प के साथ 40 मिनट कुछ। हाँ, मेरे हिसाब से ये फॉर्मूला मुझे अच्छा इसलिए नहीं लग रहा है क्योंकि इस फॉर्मूले में यहाँ पे we x आया है, यानी ये जो हमने फॉर्मूला डिराइव किया है सिर्फ एक्स डायरेक्शन के लिए हो गया, लेकिन मुझे तो प्रेशर हर डायरेक्शन के रिस्पेक्ट से निकालना है। तो यहाँ से अब मैं इस we x को हटाऊंगा, कैसे, अब देखो ध्यान से। हमने अभी थोड़ी देर पहले देखा था कि जो एनर्जी है वो हर डायरेक्शन में इक्वल है, क्योंकि लॉ ऑफ इक्विपार्टीशन ऑफ एनर्जी कहता है। तो अगर मैं डिग्री ऑफ फ्रीडम को अभी के लिए 3 मान के चलूं एक्स वाई जेड, तो हमारे पास एनर्जी एक्स डायरेक्शन में, हमारे पास एनर्जी वाई डायरेक्शन में और हमारे पास एनर्जी जेड डायरेक्शन में बराबर हो जाएगी। एनर्जी कौन सी, kinetic energy, half M V X का स्क्वायर बराबर हो जाएगा हाफ एम वी वाई के स्क्वायर और बराबर हो जाएगा हाफ एम वी जेड के स्क्वायर के। ये law of equipartition of energy कहता है। हाफ एम हाफ एम से कैंसिल हो जाएगा तो वी एक्स का स्क्वायर बराबर हो जाएगा वी वाई के स्क्वायर के, जो कि बराबर हो जाएगा वी जेड के स्क्वायर के। और ऑल्सो ये तो ऑब्वियस सी बात हो जाएगी कि वी एक्स बराबर हो जाएगा वी वाई के, जो कि बराबर हो जाएगा वी जेड के भी। तो अगर काइनेटिक एनर्जी तीनों एक्सिस में बराबर है और मास तो बराबर होता ही है, तो वेलोसिटी भी बराबर हो जाएगी। अब अगर ऐसा है तो मुझे अगर पार्टिकल की नेट वेलोसिटी निकालनी है तो हमारा वेक्टर कहता है कि तीन चीजें जब आपस में परपेंडिकुलर हों तो नेट निकालने के लिए आप वी एक्स का स्क्वायर, वी वाई का स्क्वायर प्लस वी जेड का स्क्वायर कर सकते हो, I cap J cap K cap यार। और अगर मैं वी स्क्वायर के वैल्यू निकालूं तो यहाँ से वी एक्स का स्क्वायर, वी वाई जो है वो भी वी एक्स का ही है स्क्वायर, और वी जेड जो है वो भी वी एक्स का ही है स्क्वायर। तो यहाँ से वी स्क्वायर हमारे पास थ्री वी एक्स का स्क्वायर आ जाएगा और यहाँ से बच्चों फाइनली वी एक्स का square one by three V square आ जाएगा। अब ये वी एक्स के स्क्वायर की वैल्यू को अगर मैं यहाँ पे पुट कर दूं, putting in first, putting in first equation, तो बच्चों मुबारक हो, प्रेशर का फॉर्मूला हमारे पास, अगर मैं वी एक्स की जगह वन बाय थ्री पुट करता हूं तो one by three M N V square हमारे पास आ जाएगा। And this is finally the formula of pressure applied by the particles of gas kept in close container. लेकिन ये फॉर्मूला तीन डिग्री ऑफ फ्रीडम को मान के आया है। अगर डिग्री ऑफ फ्रीडम तीन मान के आया है, अगर डिग्री ऑफ फ्रीडम चार हो जाएगा तो ये आपको पता है यहाँ पे फोर आ जाएगा, डिग्री ऑफ फ्रीडम पांच हो जाएगा तो ये पांचों ऐड होंगे, यहाँ पे फाइव आ जाएगा इधर। तो ये जो थ्री है ये एक्चुअली डिग्री ऑफ फ्रीडम को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये भी आप ध्यान रखना। हमें डिग्री ऑफ फ्रीडम थ्री के ही रिस्पेक्ट में काम करना है, वो तो जितने भी फिर गैस होंगे उसके रिस्पेक्ट से वो बदलता रहेगा। लेकिन हमारे पास जो प्रेशर आया वो एम एन वी स्क्वायर आया। अब आप भूलना मत, ये एम जो है वो मास ऑफ एक पार्टिकल है, एन जो है वो number of particles per unit volume है, एन नंबर ऑफ पार्टिकल नहीं है, गलती मत करना, N number of particle per unit volume है। और ये जो वी है हमारे पास वो velocity, total velocity of particle, X Y Z में नहीं, total velocity, average velocity, net velocity है। ठीक है जी। तो ये तीन स्लाइड में प्रेशर का फॉर्मूला के डेरिवेशन हुई, एक बार इसे गो थ्रू कर लेंगे फिर आगे बढ़ेंगे। ये पहला पेज, ये दूसरा और ये तीसरा, डन है। ठीक है, तो ये प्रेशर के डेरिवेशन के बाद अब हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कि कैसे हमारे पास, देखो प्रेशर की जो डेरिवेशन आई यानी कि one by three M N V square में, ये बात आपको बार बार मैं बोल रहा हूँ ध्यान रखनी है कि ये जो थ्री है ये डिग्री ऑफ फ्रीडम है। अगर गैस का डिग्री ऑफ फ्रीडम थ्री से ज़्यादा हो जाएगा तो प्रेशर चेंज हो जाएगा। अभी हम जनरली थ्री के लिए बात कर रहे हैं, ठीक है ना। अब हम लोग एक बहुत बड़ी बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट हमेशा से, मतलब हमेशा से पढ़ते आए हैं आ, कि जो एनर्जी ऑफ गैस है ये टेम्परेचर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है, लेकिन हमने कभी भी इसको प्रूव नहीं किया। हम हमेशा, शायद ये बात हम नाइन्थ क्लास से पढ़ते आ रहे हैं, चैप्टर का नाम था हमारे पास मैटर एंड आवर सराउंडिंग, यहाँ पे हमने पढ़ा था कि टेम्परेचर बढ़ाओगे तो सॉलिड से लिक्विड बनेंगे, लिक्विड से गैस बनेंगे और उनकी पार्टिकल्स की काइनेटिक एनर्जी बढ़ती चली जाएगी। और अगर अभी हम सिर्फ गैसेस की भी बात करें तो गैसेस में भी सिर्फ अगर मैं टेम्परेचर बढ़ाता चला जाऊँ, बढ़ाता चला जाऊँ, बढ़ाता चला जाऊँ, तो टेम्परेचर के बढ़ने से भी काइनेटिक एनर्जी, और गैस में ही अभी हम अभी हम गैस में ही हैं, लेकिन टेम्परेचर के बढ़ने से गैसेस की काइनेटिक एनर्जी बढ़ती है, पार्टिकल्स पहले के मुकाबले और तेज भागने लगते हैं। बट ऐसा कैसे हो सकता है? ऐसा ये हम थियोरेटिकली समझते हैं कि टेम्परेचर बढ़ाओगे तो पार्टिकल्स और रैंडम मोशन में आएंगे, बट इसको हम मैथमेटिकली कैसे समझें? तो यहाँ पे आप कह सकते हो कि हम लोग बात करेंगे अब कि क्या इनमें आपस में एक बेसिक कनेक्शन है, यानी कि आप कह सकते हो आ, कि Relation between kinetic energy, या कह लो अभी फिलहाल तो एनर्जी, क्योंकि यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी ही एनर्जी है, and temperature, and temperature of gas. Kinetic energy और गैस के टेम्परेचर में आपस में क्या रिलेशन है, हम थ्योरेटिकली जानते हैं कि ये दोनों डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, इन्हें डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होना चाहिए, बट क्या ये एक्चुअली में आते भी हैं न्यूमेरिकली, मैथमेटिकली? आओ जरा देखें। सबसे पहली बात तो हमने ये पढ़ा आज की जो प्रेशर ऑफ गैस है वो one by three M N V square है, है ना भाई, ये हमने पढ़ लिया। अब अगेन डिग्री ऑफ फ्रीडम थ्री मान के हमने पढ़ा, ठीक है। इसको मैं फर्स्ट इक्वेशन जो है वो मान लेता हूँ। ऑल्सो हम लोग जानते हैं फ्रॉम आइडियल गैस इक्वेशन, अब फ्रॉम आइडियल गैस इक्वेशन अगर बात की जाए तो वैसे तो ये बड़ी <laughs> फनी बात है कि आइडियल गैस इक्वेशन हमारे सीबीएसई के सिलेबस से स्टेट्स ऑफ मैटर से भी डिवाइड हटा दी गई, डिलीट कर दी गई, और इस चैप्टर से भी डिलीट कर दी गई। कई स्कूल्स में इलेवेंथ में करवा रहे हैं तो आप लोग एक बार देख लेना, क्योंकि इलेवेंथ क्लास में और नाइन्थ क्लास में जो पोर्शन डिलीट हुए हैं उनमें बहुत कॉन्ट्रोवर्सी है। नाइन्थ में आपको सबको पता होगा एक कंसेप्ट है मोल कंसेप्ट, सबसे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है एटम्स एंड मॉलिक्यूल चैप्टर का, नाइन्थ में आपको पता होगा शायद, तो वो डिलीट हो गया था। लेकिन कई स्कूलों ने कहा कि नहीं हम देंगे बिकॉज आपको इस मोल कंसेप्ट की पढ़ाई इलेवेंथ में काम आएगी या टेंथ में काम आएगी, तो उन्होंने मोल कंसेप्ट दिया। अब चाहे आपको एक चैप्टर याद होगा diversity in living organism, ninth class का एक चैप्टर था, काफ़ी मुश्किल चैप्टर बायोलॉजी का हुआ करता था, पूरा चैप्टर इस साल डिलीट हो गया, लेकिन कई स्कूल्स में आ रहा है। ऐसे इलेवेंथ क्लास में हमारे यहाँ पे एक रोहिणी में काफ़ी फेमस स्कूल है, अभी मैं यहाँ पर नाम नहीं लूँगा, लेकिन उन्होंने पार्ट टू में सारे चैप्टर काट दिए सिवाय ऑसिलेशन, वेव और थर्मल प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर, ये तीन चैप्टर दे रहे हैं, बाकी चैप्टर नहीं करा रहे। तो इसलिए इलेवंथ और नाइन्थ में मैं सिलेबस के बारे में बात नहीं कर सकता। हाँ, मैं उसके बारे में बात करता हूँ कि सीबीएसई ने अपने सिलेबस में क्या डाला है क्या नहीं, बट आपके स्कूल में क्या, क्योंकि टेंथ और ट्वेल्थ का बोर्ड का बच्चा होता है तो हम ठोक बजा के बोल सकते हैं कि भैया ये आएगा ये नहीं आएगा, ठीक है ना, ऐसा होता है। चलो फिलहाल फ्रॉम आइडियल गैस इक्वेशन, अब एक आइडियल गैस इक्वेशन होती है, बहुत सारे बच्चों को हो सकता है पता हो कि आइडियल गैस इक्वेशन होती है PV is equal to nRT. कोई भी गैस अगर आइडियल हो, आइडियल मतलब अभी आप समझ लो हमारे सपनों की गैस, तो सारी गैसेज एक इक्वेशन फॉलो करती हैं PV is equal to nRT। यहाँ पे P प्रेशर होता है गैस का, V वॉल्यूम होती है, N यहाँ पे नंबर ऑफ मोल्स होते हैं, R यहाँ पे गैस कांस्टेंट जिसकी वैल्यू फिक्स्ड है 8.314 in SI units and T is temperature. तो अगर मैं यहाँ से प्रेशर का फॉर्मूला निकालता हूँ तो N R T by V आ जाएगा यहाँ से। अब आप ध्यान से सुनने वाली बात यह है कि अभी हम इन दोनों प्रेशर्स को आपस में कंपेयर करने वाले हैं, लेकिन मैं ये दावे से कह सकता हूँ जैसे मैं कंपेयर करूंगा आप यहाँ कंफ्यूज होना शुरू हो जाएगा। क्यों? क्योंकि उसमें भी एन है और वी है और इसमें भी एन है और वी है, लेकिन दोनों बहुत अलग हैं। कैसे?
याद करो, इसको मैं ना एन नॉट बोल देता हूँ यहाँ पे। ये जो एन नॉट है ये एक्चुअली में number of particles per unit volume होता है और ये नंबर ऑफ मोल्स है, तो दोनों बहुत अलग है। ये वी वेलोसिटी है और ये वी वॉल्यूम है। मैंने उसको एन नॉट और इसको एन बोल दिया अभी के लिए। वो छोटा भी है और ये बड़ा भी है, वो वेलोसिटी है, ये वॉल्यूम है। तो बस आपको ये बात ध्यान रखनी है वरना गड़बड़ हो जाएगी। इसको मैं सेकेंड इक्वेशन मान लेता हूँ। अब अगर मैं फर्स्ट और सेकेंड से बात करूं, यानी कि from first and second equation, तो यहां से भी प्रेशर, यहां से भी प्रेशर, तो one by three M N naught V square is equal to हमारे पास आ जाएगा N R T by V. यहाँ पे वी जो है ध्यान रखिएगा ये वॉल्यूम है, ये बात मत भूलिएगा बस आपकी ये जो वी है यहाँ पे ये हमारे पास वॉल्यूम है, ठीक है जी। अब एक छोटी छोटी बात है जिस पे आपको ध्यान देना है, वो क्या है। सबसे पहली बात, मैं इसको यानी एल एच एस को टू से मल्टीप्लाई टू से डिवाइड कर रहा हूं। ऐसा क्यों कर रहा हूं बताता हूं। Multiplying and dividing dividing multiplying and dividing L H S by two. L H S को हम टू से मल्टीप्लाई और टू से डिवाइड कर देंगे। ऐसा करने पे हमें यहाँ पे मिल जाएगा टू बाई थ्री और साथ में आ जाएगा हमारे पास वन बाई टू, क्योंकि मैंने टू से मल्टीप्लाई टू से डिवाइड कर दिया, एम वी स्क्वायर, और साथ में मेरे पास एन नॉट तो चल ही रहा है। अब आप शायद समझ गए हो कि मैंने ऐसा क्यों किया है। मैंने ऐसा इसलिए किया ताकि मैं इसे हाफ एम वी स्क्वायर से काइनेटिक एनर्जी बना सकूं या एनर्जी बना सकूं, बात एक ही है। तो यहाँ पे हमारे पास टू बाई थ्री और ये जो ब्रैकेट में हमारे पास बच गया one by two M V square, इसको मैं लिख सकता हूँ काइनेटिक एनर्जी। अच्छा, अब साथ में देखो ये एन नॉट है। एन नॉट क्या है? Number of particles per unit volume, ये भी ध्यान रखना। एन क्या है? नंबर ऑफ पार्टिकल्स, बहुत ध्यान सुनना, पर यूनिट वॉल्यूम। और यहाँ पे हमारे पास इक्वल में कौन है? N R T by V. तो यहाँ पे हमारे पास N R T by V, इसके हिसाब से ये जो वॉल्यूम है, पहली बात वॉल्यूम से वॉल्यूम तो कैंसिल ही हो गया। और काइनेटिक एनर्जी अगर मैं इधर रखना चाहूँ तो मैं यहाँ पे पहली बात तो मेरे पास आ जाएगा काइनेटिक एनर्जी इनटू में number of particles, kinetic energy into में नंबर ऑफ पार्टिकल। अब बहुत ध्यान सुनना, वी से वी कैंसिल हो चुका है और ये थ्री बाय टू इधर चला गया। अब साथ में हमारे पास क्या बच गया है, वो बच गया है एन आर टी। अब सुनो, अगर ये नंबर ऑफ पार्टिकल्स हैं और ये एन है, अब अगर मैं एक मोल के लिए बात करता हूँ, for one mole, for one mole, ध्यान सुनना, for one mole of gas, अगर मेरे पास गैस का वन मोल है तो ये जो एन है, ये मैंने आपको बताया था नंबर ऑफ मोल्स हैं, ये तो वन हो जाएंगे, लेकिन जो नंबर ऑफ पार्टिकल्स हैं, लेकिन जो नंबर ऑफ पार्टिकल्स हैं वो वन मोल में कितने होते हैं, एवोगाड्रो नंबर। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ six point zero two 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 three into में टेन के पावर ट्वेंटी थ्री, है ना, ये तो आपको पता ही है। तो यहाँ पे अगर वन मोल गैस की बात करें तो ये नंबर ऑफ मोल्स हैं, ये तो वन हो जाएंगे और नंबर ऑफ पार्टिकल एन ए हो जाएंगे। तो कुल मिला के काइनेटिक एनर्जी इनटू में एवोगाड्रो नंबर यानी कि, अ, सिक्स पॉइंट जीरो टेन के ट्वेंटी थ्री आ जाएगा और यहाँ पे हमारे पास three by two R T बच जाएगा। अब अगर मैं एन ए को डिवाइड में ले जाता हूँ तो बस आपको बस थोड़ा सा सब्र करना है और हमारे पास काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला आ जाएगा थ्री बाई टू, यहाँ पे आर था divide by N A, R था डिवाइड बाय एन ए और साथ में हमारे पास टाइम तो आ ही गया है। उस हिसाब से अगर हम देखें तो हमारे पास काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला आ जाएगा three by two R by N A, R by N A, R क्या है, आर है गैस कांस्टेंट जिसकी वैल्यू है एट पॉइंट थ्री वन फोर जो कि कांस्टेंट है। मतलब ऐसा नहीं होता किसी गैस के लिए अलग किसी गैस के लिए अलग, नहीं, दुनिया में किसी भी गैस के लिए आर की वैल्यू फिक्स्ड है विच इज एट पॉइंट थ्री वन फोर और एन ए जो है वो है एवोगाड्रो नंबर विच इज six point zero two three ten के बाद ट्वेंटी थ्री, वो भी फिक्स्ड है। तो क्या मैं आर बाय एन ए को एक नया कांस्टेंट ले सकता हूँ which is K B. R by N A को हम एक नया कांस्टेंट लिख देंगे के बी। ध्यान रखिएगा ये जो के बी है वो कुछ नहीं है सिवाय आर बाय एन ए के, इसको बोल्ट्जमैन कांस्टेंट भी कहते हैं। बट अभी के लिए एक स्टेप और लिख देते हैं, काइनेटिक एनर्जी और एनर्जी अगर बराबर है तो ये three by two K B T आ गया। वेयर ये बात ध्यान रखिएगा कि जो के बी है वो एक कांस्टेंट है यानी कि आर बाय एन ए है और ये बोल्ट्जमैन कांस्टेंट भी कहलाया जाता है, ये बोल्ट्जमैन कांस्टेंट भी कहलाया जाता है और इसकी वैल्यू आप निकाल सकते हैं। आर की वैल्यू है एट पॉइंट थ्री वन फोर और एन ए की वैल्यू है six point zero two three ten के पावर ट्वेंटी थ्री, दोनों को डिवाइड करना है। वो जो भी है, मतलब पॉइंट ये है कि ये हमारे पास फाइनली बच्चों मुबारक हो, एक सेकेंड, नहीं अभी मुबारक ना हो, एक सेकेंड, ये जो हमारे पास फाइनली ये जो हमारे पास फॉर्मूला आ गया है, ये फॉर्मूला हमारे पास किसका आ चुका है बच्चों, काइनेटिक एनर्जी कह लो या एनर्जी का, विच इज थ्री बाय टू के बी टी। अब आप इस फॉर्मूले को देख के मुझे बताओ, क्या ये कहना ठीक होगा कि जो एनर्जी है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टेम्परेचर है? आंसर है बिल्कुल कहना ठीक होगा कि जो एनर्जी है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टेम्परेचर आया है, क्योंकि यहाँ पे थ्री बाय टू और के बी कांस्टेंट है। अच्छा एक बात और ध्यान रखिएगा, ये जो एनर्जी हमारे पास आई है वो तीन डिग्री ऑफ फ्रीडम्स के लिए आई है, तीन डिग्री ऑफ फ्रीडम, क्योंकि यहाँ पे जो ये थ्री है आपको पता है ये, ये वाला थ्री है जो प्रेशर के फॉर्मूले में था और यहाँ पे ये थ्री डिग्री ऑफ फ्रीडम था। एनर्जी का फॉर्मूला आ चुका है थ्री बाय टू के बी टी और ये थ्री बाय टू के बी टी जो फॉर्मूला है वो तीन डिग्री ऑफ फ्रीडम के लिए आया है। तो यहाँ पे हमें एक पॉइंट और लिखना चाहिए और वो पॉइंट क्या है कि for F degree of freedoms, for F degree of freedoms, अगर हम F डिग्री ऑफ फ्रीडम्स की बात करते हैं कि हमारे पास डिग्री ऑफ फ्रीडम्स अगर F है तो हमारे पास जो एनर्जी हो जाएगी वो F by two K B T हो जाएगी। अगर हमारे पास डिग्री ऑफ फ्रीडम F है तो हमारे पास जो फॉर्मूला है वो हो जाएगा F by two K B T. अगर हमारे पास डिग्री ऑफ फ्रीडम F है तो energy F by two K B T हो जाएगी। ठीक है जी, बहुत सिंपल है। Energy directly proportional to temperature proof करना हमारा मेन उद्देश्य था, जो कि हमने कर भी दिया। तो इसको काइनेटिक इंटरप्रिटेशन ऑफ गैस भी कहते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है, ये भी एग्जाम में काफ़ी पूछी जा सकती है। लेकिन हमारा अब जो मेन उद्देश्य है वो सीपी और सीवी के बीच में रिलेशन है, ठीक है ना, कि सीपी और सीवी की वैल्यूज क्या होती हैं अगर हम मोनोएटॉमिक, डायटॉमिक, ट्रायटॉमिक इन गैसेस की बात करें, जिसके ऊपर यहाँ पे अभी हम बात भी कर लेंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपको, हो सकता है आप में से कुछ बच्चे भूल गए हों, तो मैं बस रिवाइज करवा रहा हूँ। ये इस चैप्टर की पढ़ाई नहीं है, हम लोग थर्मोडायनेमिक्स में पढ़ चुके हैं, केमिस्ट्री के थर्मोडायनेमिक्स में पढ़ चुके हैं कि हमारे पास स्पेसिफिक हीट दो प्रकार की होती है, एक होती है सीपी, बस मैं याद दिलवा रहा हूँ, ये याद दिला रहा हूँ, पढ़ा नहीं रहा हूँ। सीपी होता है, याद करेंगे, specific heat at constant pressure, specific heat at constant pressure. Specific heat का मतलब तो आई होप आप सबको पता होगा, अभी भी नहीं पता है तो यार गलत गलत कर रहे हो बात तो आप। दो प्रकार की हीट होती है, लेटेंट हीट और स्पेसिफिक हीट। ऐसी हीट जो स्टेट को चेंज करती है उसको हम लेटेंट हीट कहते हैं, और जो टेम्परेचर को चेंज करती है उसको स्पेसिफिक हीट बोलते हैं। अब किसी भी सब्सटेंस का जो टेम्परेचर चेंज है वो मैं दो तरीके से कर सकता हूँ, या तो मैं प्रेशर कांस्टेंट करके कर सकता हूँ, या तो मैं टेम्परेचर कांस्टेंट करके कर सकता हूँ, सॉरी प्रेशर को कांस्टेंट करके कर सकता हूँ तो वॉल्यूम को कांस्टेंट करके कर सकता हूँ। तो मैं स्पेसिफिक हीट में टेम्परेचर तो बढ़ाना ही होगा, याद होगा एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने के लिए एक मोल पे कितनी हीट लगती है उसे स्पेसिफिक हीट कहते हैं। अब ये दो प्रकार की होती है, रिवाइज करवा रहा हूँ। कांस्टेंट प्रेशर पे किसी का टेम्परेचर बढ़ाना हो तो सीपी, और ऐसे ही सीवी में ये होता है specific heat at constant volume, यानी किसी भी गैस का मैं टेम्परेचर बढ़ा रहा हूं लेकिन मैं वॉल्यूम को कांस्टेंट रख रहा हूं, मैंने वॉल्यूम को कांस्टेंट रखा हुआ है। तो दो प्रकार की स्पेसिफिक हीट होती है। और अकॉर्डिंग टू मेयर्स रिलेशन, ये भी आपको पता होना चाहिए बच्चों, according to Mayer's relation, according to Mayer's relation, अगर हम मेयर्स रिलेशन की बात करें, अकॉर्डिंग टू मेयर्स रिलेशन, अगर हम मेयर्स रिलेशन की बात करें तो सीपी minus CV is equal to R होता है। ये भी रिलेशन हमने केमिस्ट्री में डिराइव किया हुआ है कि CP minus CV is equal to R, जो कि दिखाता है कि CP is always greater than CV। CP जो है वो हमेशा CV से बड़ा है, तो CP minus CV is equal to R हो जाएगा। उस हिसाब से अगर बात करें तो यहाँ से आप CP की वैल्यू भी निकाल सकते हो which is R plus CV, वो तो फिर अलग बात है। लेकिन हमें मोनोएटॉमिक, डायटॉमिक, ट्रायटॉमिक इन गैसेस के लिए सीपी और सीवी की <coughs> सॉरी वैल्यूज को कैलकुलेट यहाँ पे करना है। ठीक है जी, शुरू करते हैं, लेकिन ये दो रिलेशंस आप याद रखिएगा। चलो आओ अब हम बात करते हैं कि सीवी क्या होता है। देखो सीवी होता है कितनी हीट मैं दे रहा हूं अपॉन में नंबर ऑफ मोल्स इंटू में डेल्टा टी। सीवी होता है कितनी हीट मैं दे रहा हूं अपॉन में नंबर ऑफ मोल्स इंटू में डेल्टा टी। ये हमारे पास सीवी का फॉर्मूला होता है। मैं सीवी की बात क्यों कर रहा हूं, बिकॉज याद करो अभी तक हमने जो भी काम किया वो क्लोज्ड कंटेनर के लिए किया। ये हमारे पास एक क्लोज्ड कंटेनर था। अब अगर ये कंटेनर क्लोज्ड है तो आप सब जानते हैं क्लोज कंटेनर में किसी भी गैस को अगर मैं हीट करूंगा तो टेम्परेचर जो है वो तो बढ़ेगा ही, लेकिन साथ साथ प्रेशर भी बढ़ेगा, लेकिन वॉल्यूम नहीं बढ़ेगी। ये बात आप सब जानते हैं। एक क्लोज्ड कंटेनर में किसी भी गैस को अगर आप हीट करो तो उसकी वॉल्यूम नहीं बढ़ सकती बिकॉज कंटेनर क्लोज्ड है। गैसेस एक्सपैंड चाह के भी नहीं हो सकती। अगर वो कंटेनर दो लीटर का है तो वो दो लीटर ही वॉल्यूम रहेगी, वो सब आप जानते हो शायद, है ना। तो इसलिए हम यहाँ पे सीवी की बात कर रहे हैं। CV is equal to delta H upon में एन डेल्टा टी। ठीक है, अब अगर मैं यहाँ से सीवी की बात करूँ तो यहाँ पे कितनी एनर्जी में चेंज आया अपॉन में एन डेल्टा टी हो जाएगा। अच्छा, अब एनर्जी कौन सी है? एनर्जी का फॉर्मूला हमने आज डिराइव किया which is three by two K B T, या जनरल बात करें तो F by two K B T. But ये तो एनर्जी का है, तो चेंज एनर्जी का हो जाएगा डेल्टा टी। तो यहाँ पे डेल्टा ई की जगह आ जाएगा F by two K B delta T upon में क्या आ जाएगा एन डेल्टा टी। तो डेल्टा टी से डेल्टा टी कैंसिल हो गया, तो यहाँ एफ बाई टू। अब यहाँ पे जो के बी था, के बी क्या था R by N A, K B क्या था आर बाय एन ए, और एन ए होता है एक मोल, तो मोल से मोल कैंसिल हो जाएगा, तो एफ बाई टू आर आ जाएगा हमारे पास। ये हमारे पास सी वी की वैल्यू आ जाएगी। सीवी की वैल्यू क्यों आएगी? क्योंकि ये जो एनर्जी आई है वो क्लोज कंटेनर के लिए आई है, और क्लोज कंटेनर में जब भी मैं किसी का टेम्परेचर बढ़ाऊंगा तो वो कांस्टेंट वॉल्यूम होगा, तो ये सीवी आया है। तो सीवी का फॉर्मूला मेरे पास एफ बाई टू आर आ गया। अब अगर मेरे पास सीवी का formula F by two R आ गया तो सीपी भी वहां से आ जाएगा। सीपी क्या आ जाएगा आर प्लस सीवी। तो आर प्लस सीवी मेरे पास आया है एफ बाई टू आर। तो इसको अगर मैं यहाँ पे सॉल्व कर देता हूँ, है ना, एफ बाई टू आर आ गया ना, एफ बाई टू आर आ गया ना। तो यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे एफ बाई टू आर और इसका अगर मैं एलसीएम ले लेता हूँ तो मेरे पास कितना आ जाएगा, मेरे पास आ जाएगा टू आर, यानी आर अगर मैं कॉमन ले लूँ, आर अगर मैं कॉमन ले लेता हूँ <coughs> तो मेरे पास आ जाएगा F plus two by two R, है ना, ये मेरे पास सी पी आ जाएगा। तो इस फॉर्मूले से मैं सी पी और सी वी निकाल सकता हूँ। अब आप सबको पता होना चाहिए कि गामा जो होता है वो C P by C V होता है। ये गामा हमने एडियाबैटिक के वर्क, अब मना मत करना, ना, ना, ये हमने एडियाबैटिक के वर्क डन में भी लगाया, ये हमने लाप्लास जी की करेक्शन में भी लगाया जो कि एडियाबैटिक प्रोसेस था। तो गामा होता है सी पी बाय सी वी। तो अब हम एक सुंदर सी प्यारी सी एक टेबल यहाँ पे बनाएंगे और उस टेबल के अंदर हम लोग सी पी, सी वी और गामा की वैल्यूज़ यहाँ पे अलग अलग गैसेस के लिखेंगे। मैं यहाँ पे आपको पता है मोनोएटॉमिक, डायटॉमिक, ट्रायटॉमिक में लीनियर, नॉन लीनियर के लिए बात करूंगा। मोनोएटॉमिक, डायटॉमिक के लिए मैं करूंगा, ट्रायटॉमिक में लीनियर, नॉन लीनियर के लिए मैं आपके लिए जगह छोड़ के अभी अभी इसी वक्त दो मिनट का टाइमर लगाऊंगा, आप उसे सॉल्व करोगे क्योंकि भाई साहब ये करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है जी, ये बात ध्यान रखना। तो उसके बाद हम आगे की बात करेंगे फिर, वरना नहीं करेंगे। सबसे पहले सबसे important serial number, oh my god. फिर यहाँ हमारे पास वन मोनोएटॉमिक, डायटॉमिक, अब ट्रायटॉमिक में लीनियर और नॉन लीनियर। यहाँ पे आ गया गैस का टाइप कौन सा है, यहाँ पे हम लोग बात करेंगे सीवी की, यहाँ पे हम लोग बात करेंगे सीपी की, और यहाँ पे हम लोग बात करेंगे गामा की, ठीक है जी। फिर ये टेबल हम यहाँ पे थोड़ा सा क्लोज कर देते हैं। सीवी <coughs> का फॉर्मूला F बाय टू आर है और सीपी का formula two plus F by two upon में आर है और गामा हमारे पास C P by C V है, ठीक है जी, ठीक है जी। तो ये हमारे पास खेल आ गया। ये यार ये कितनी सुंदर सुंदर चीज़ें हम आपके लिए बना रहे हैं बच्चों। ये सुंदर सी टेबल के लिए आप एक लाइक कर दीजिए बच्चों, मजाक कर रहा हूँ यार, है ना। पता है मैं क्या, मैंने ना जब मैंने पढ़ाना शुरू किया था, इसके ऊपर भी एक छोटी सी कहानी है। मैंने जब पढ़ाना शुरू किया था तो मेरे से बोर्ड पे कभी भी सीधी लाइन नहीं बनती थी, कभी सीधी लाइन बनती नहीं थी क्योंकि वो टेढ़ा हो जाता है ना फ्लो फ्लो में। तो मैंने आ, <laughs> सीधी लाइन को बनाने के चक्कर में ऐसा ये कर्व बना दिया, बिकॉज कर्व में अगर टेढ़ा हो भी जाए तो पता नहीं लगता। चलाक ब्रो, है ना। चलो अब, अब अगर हम बात करें मोनोएटॉमिक गैस की, कि अगर एक गैस मोनोएटॉमिक है, एक गैस अगर डायटॉमिक है और एक गैस एक गैस अगर ट्रायटॉमिक है, अब वो ट्रायटॉमिक गैस कौन सी वाली है, लीनियर।
और अगर ऐसे ही वो गैस ट्राई एटॉमिक है, अच्छा हम कोई भी डिग्री ऑफ फ्रीडम के लिए काम कर सकते हैं। यार बच्चे कहेंगे पॉलीएटॉमिक, हाँ आप तो किसी भी डिग्री ऑफ फ्रीडम के लिए काम कर लो, जनरल फॉर्मूला हमारे पास आ चुका है। ट्राइएटॉमिक में नॉन लीनियर है, ठीक है जी। अब अगर मोनोएटॉमिक की बात करें तो डिग्री ऑफ फ्रीडम आपको याद होगा थ्री होता है और एफ बाई टू है तो ये थ्री बाई टू आर हो जाएगा। इसमें एफ बाई टू में दो ऐड करना है तो which is five by two R हो जाएगा। और gamma C P by C V होता है तो ये five by two R by three by two R, तो ये मैं यहाँ पे लिख नहीं रहा हूँ लेकिन five by two R divide by three by two R because C P by C V है, तो क्या आंसर आ जाएगा, फाइव बाई थ्री आ जाएगा, है ना, फाइव बाई थ्री आ जाएगा। ऐसे अगर ये गैस डायटॉमिक है तो degree of freedom diatomic gases के लिए क्या आया था याद करेंगे, थ्री टू सिक्स और सिक्स में एक रिलेशन हो गया तो फाइव, तो यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा फाइव बाई टू आर, यहाँ पे क्या आ जाएगा बोलो सेवन बाई टू आर, और यहाँ पे आ जाएगा सेवन बाई फाइव। अब यहाँ पे प्लीज ध्यान देंगे, याद करेंगे हमारा वेव चैप्टर, और वेव चैप्टर में हमने गामा को सेवन बाई फाइव लिया था। क्यों लिया था अब आप समझ सकते हैं। अब आप कहोगे सर वहां तो एयर के लिए बात हो रही थी, तो एयर को हम डायटोमिक क्यों मानते हैं, जरा सोचो, ध्यान से सोचो। हम अपने आसपास की हवा को डायटोमिक क्यों मानते हैं, ऑल्दो उसमें मोनोएटॉमिक, डायटोमिक, ट्रायटॉमिक सारी गैसेज होती हैं। तो जरा गौर फरमाइएगा, हमारे हवा में 78% नाइट्रोजन है और 21% ऑक्सीजन है, विच इज 99%। और भी डायटोमिक गैस है, लेकिन अगर आप बाकी को इग्नोर भी कर दो तो 99% हमारे आसपास की हवा में N2 और O2 है मिला के, जो कि डायटोमिक है। अब अगर हमारे हवा में 99% डायटोमिक मॉलिक्यूल्स बैठे हुए हैं तो हम अपनी सारी हवा को आसपास की डायटोमिक मान लेते हैं, ये बात ध्यान रखिएगा। तो F बाई टू आर आ गया और ये सेवन बाई टू आर आ गया, which is five by seven आ गया, ठीक है जी। अब ट्रायटॉमिक में लीनियर और नॉन लीनियर, अब ट्रायटॉमिक में लीनियर और नॉन लीनियर को करने के लिए मैं आपको पूरे दो मिनट दे रहा हूं। ट्रायटॉमिक गैस में लीनियर और नॉन लीनियर करने के लिए पूरे मैं आपको दो मिनट दे रहा हूं। जल्दी से इस टेबल को भर दीजिए, मैं माइक ऑफ कर दूंगा ताकि आप डिस्टर्ब ना हो। जल्दी से दो मिनट है आपके पास।
हाँ जी, अब तक तो कर लिया होगा वैसे यार आप लोगों ने, अब तक तो कर लिया होगा कि नहीं? डन है? मैं तो बोर ही हो गया खड़ा खड़ा यार। <coughs> चलो यार मेरे हिसाब से हो गया होगा, है ना। आओ एक बार चेक कर लेते हैं इनके आंसर क्या आप लोगों ने क्या आंसर किए हैं बच्चों। अब ट्रायटॉमिक में जब गैस लीनियर होती है तो थ्री थ्री नाइन और रिलेशन टू होते हैं, तो नाइन में से टू गए सेवन आ गया था, तो यहाँ पे आ गया हमारे पास सेवन बाय टू आर और यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा नाइन बाय टू आर। तो इसका जो डिग्री ऑफ गामा आ जाएगा सी पी बाय सी वी, वो आ जाएगा नाइन बाय सेवन, है ना, ये आ गया होगा। इसके बाद ट्रायटॉमिक में नॉन लीनियर में हमारे पास थ्री थ्री नाइन में से थ्री गए तो सिक्स आ गया था, तो ये आ जाएगा six by two R which is three R, six by two R which is three R, और ये आ जाएगा eight by two R which is four R, और ये आ जाएगा हमारे पास फोर बाय थ्री। तो ये हमारे पास डिग्री ऑफ फ्रीडम के हिसाब से अलग अलग गैस का सीपी, सीवी और गामा आ गया। अब इस चैप्टर की जो न्यूमेरिकल वाली बात है, पहली बात तो इसमें एक छोटा टॉपिक बचा जो कि मैं अभी करवा रहा हूँ आपको दो मिनट का, फिर ये चैप्टर खत्म हो जाएगा। लेकिन इस इस चैप्टर की जो एक्सरसाइज है, जो न्यूमेरिकल्स हैं, उन न्यूमेरिकल्स के अंदर और हमारे थर्मोडायनामिक्स के न्यूमेरिकल्स में फ़र्क क्या है, बिल्कुल एग्जैक्टली सेम न्यूमेरिकल है, बस फ़र्क क्या है कि थर्मोडायनामिक्स या थर्मल प्रॉपर्टीज़ में हमें स्पेसिफिक हीट गिवन आती थी, सॉलिड की, कॉपर की, लेट से वाटर की स्पेसिफिक हीट गिवन आती थी। लेकिन इस चैप्टर में बस फ़र्क यह है कि स्पेसिफिक हीट गिवन नहीं है। वैसे लग नहीं रहा ये किसी इंसान के हाथ में टेबल बनाई है, एकदम एकदम बढ़िया है। अगर ये टेबल आपको अच्छी लगी ना तो बेटा स्क्रीनशॉट स्क्रीनशॉट लेके इंस्टाग्राम पर डालना, मुझे पोस्ट, मुझे टैग ज़रूर कर देना बच्चों, क्योंकि ये इंसान के हाथ ने इतनी परफेक्ट टेबल बनाई है वर्नियर कैलिपर स्क्रू गॉज का इस्तेमाल करके बच्चों, स्क्रू गॉज का क्या काम इसमें, वर्नियर कैलिपर का इस्तेमाल करके बच्चों इतनी खतरनाक टेबल बनाई है तुम्हारे भाई ने कि ऐसा लग रहा है कि किसी कंप्यूटर ने बनाई है बच्चों, कंप्यूटर ने। चलो ये तो मजाक है, लेकिन ये इस चैप्टर के और जो पिछले चैप्टर्स गए उनके न्यूमेरिकल्स में बस एक बड़ा फर्क ये है कि उनमें स्पेसिफिक हीट गिवन आती थी, लेकिन इसमें स्पेसिफिक हीट भी गिवन नहीं होगी आपको, क्योंकि गैसेस की बात होगी और गैस मोनोटॉमिक है, डायटॉमिक है, तो आपको उस गैस की आ, क्या नाम है स्पेसिफिक हीट अब इस तरीके से निकालनी आनी चाहिए, बिकॉज आर की वैल्यू आपको पता है, ठीक है ना। अब इस चैप्टर में छोटी छोटी दो चीज़ें और हैं, पाँच मिनट लूंगा मैं और आपके और, और चैप्टर जो है वो समाप्त हो जाएगा। एक है हमारे पास रूट Mean square value of velocity. इस पूरे चैप्टर में आधे से ज्यादा क्वेश्चन, जब आप इसकी एक्सरसाइज करोगे तो आप मुझे खुद बोलोगे हाँ यार ये बंदा दाढ़ी वाला सही कह रहा था कि इस चैप्टर में अगर मान लो एग्जाम्पल और एक्सरसाइज मिला के मिला के मान लेते हैं अगर चालीस क्वेश्चन है, चालीस तो खैर नहीं होंगे, मान लो आ, एक एक नंबर ले लेते हैं, मान लेते हैं सौ क्वेश्चन है, तो सौ क्वेश्चन में से चालीस पचास क्वेश्चन सिर्फ इस फॉर्मूले के ऊपर है जो कि मैं करवाने जा रहा हूँ और कुछ भी नहीं है फॉर्मूले में। अच्छा, root mean square value of velocity को बेसिकली हम वी आर एम एस कहेंगे, या हम सिर्फ यार वेलोसिटी ही निकाल रहे हैं बस और कुछ नहीं कर रहे हैं। इसको रूट मीन स्क्वायर इसलिए बोलते हैं बिकॉज पहली बात तो ये सारे पार्टिकल्स की मीन है और ये रूट में आएगी तो रूट मीन स्क्वायर, ऑल दो उससे और कुछ है नहीं। क्या आपको पता है कि हमारे पास भाई काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला अभी थोड़ी देर पहले F by two K B T आ गया था, F by two K B T आ गया था हमारे पास थोड़ी देर पहले F by two K B T हमारे पास फॉर्मूला आ गया था। अब काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला क्या होगा, half M V square is equal to F by two K B T आ गया था। टू से टू कैंसिल हो गया तो यहाँ पे M V square is equal to F. अब ये के बी जो होता है वो हमारे पास क्या होता है, आर बाय एन ए होता है, है ना भाई। ये जो के बी होता है वो आर बाय एन ए होता है, ये तो आप जानते ही हो अभी तक। अब यहाँ पे ये मास है और एन ए क्या होता है, given mass upon molar mass, है ना भाई, given mass upon molar mass. ये N A number of particles हैं जो वन अपॉन मोल होते हैं। अब वन अपॉन मोल अगर ये होते हैं तो हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा बोलो, M V square is equal to F. ध्यान सुनना, ये आर है, ये टी है। अब ये एन ए होता है एक मोल में कितने पार्टिकल, यानी कि पर मोल, पर मोल मतलब डिवाइड बाय एम आएगा। अब डिवाइड बाय एम क्या होता है, डिवाइड बाय एम होता है गिवन मास अपॉन में molar mass, given mass upon में मोलर मास। तो एम से एम यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा, तो वी स्क्वायर हमारे पास क्या आ जाएगा बोलो, F R T by M. M मतलब यहाँ पे मोलर मास से है, तो यहाँ से वेलोसिटी हमें मिल जाएगी under root F R T by M. NCERT इसको एक एम से दिखा रही है, लेकिन आप समझ ना पाओ तो मैंने यहाँ पे मोलर मास लिख दिया है, और इसको ही रूट मीन स्क्वायर वैल्यू भी बोलते हैं। अब मान लो डिग्री ऑफ फ्रीडम थ्री है तो ये three R T by M हो जाएगा। मान लो डिग्री ऑफ फ्रीडम फाइव है तो ये five R T by M हो जाएगा। मान लो डिग्री ऑफ फ्रीडम सेवन है तो ये seven R T by M हो जाएगा। तो वेलोसिटी के ऊपर इस चैप्टर, यानी कि वेलोसिटी टेम्परेचर और मोलर मास पर डिपेंड करती है। अब इसके ऊपर मैं आपको बता नहीं सकता कि कितने क्वेश्चन है, कितने न्यूमेरिकल है, कितने सीधा वैल्यू पुटिंग है। आर्गन गैस दे रखी है, नियॉन गैस दे रखी है, वेलोसिटी का रेशियो निकालना है, सेम टेम्परेचर है, दोनों का मोलर मास पुट किया, रेशियो आ गया, डिवाइड कर दिया, ऊपर वाला तो कैंसिल ही हो जाएगा। तो degree of freedom R T by M यहाँ पे फॉर्मूला, ठीक है। एक छोटा सा फॉर्मूला इस चैप्टर में और है जिसकी कोई डेरिवेशन नहीं है, चैप्टर खत्म हो जाएगा, और वो है मीन फ्री पाथ।
चैप्टर की फर्स्ट पहले दस मिनट में हमने मीन फ्री पाथ के बारे में बात की थी, आप जाके चेक करो। मीन फ्री पाथ को पहली बात तो हम एक्स बार से शो करते हैं, और मीन फ्री पाथ क्या होता है? मीन फ्री पाथ मतलब सारे फ्री पाथ्स का एवरेज। अब आप कहोगे फ्री पाथ क्या होता है? अरे अभी तो पता है था, दो कोलिजन्स के बीच का path is called free path, और सारे कोलिजन्स का मीन फ्री पाथ हम यहाँ पे एक्स बार बोलते हैं। इसका जो फॉर्मूला होता है एक्स बार का वो होता है वन अपॉन टू। अच्छा एक बात और ध्यान रखना, ये जो फॉर्मूला मैं यहाँ पे लिखने जा रहा हूँ ये फॉर्मूले की डेरिवेशन आप डायमेंशनल एनालिसिस से कर सकते हो, ये फॉर्मूले की डेरिवेशन आप डायमेंशनल एनालिसिस से कर सकते हो, लेकिन आपको ये डेरिवेशन जैसे कि अगर आपको याद हो तो ये डेरी आ, हमारा वो वेव चैप्टर, वेव चैप्टर में हमने वेलोसिटी ऑफ ट्रांसवर्स वेव, इसको हमने डायमेंशनल एनालिसिस से ही किया था, तो कुछ फॉर्मूले हमें डायमेंशनल एनालिसिस से ही करने हैं। तो यहाँ पे जो फॉर्मूला है वो है one upon under root two N D square, one upon under root two N D square. यहाँ पे ये जो एक्स बार है ये तो हमारे पास मीन फ्री पाथ हो गया, ठीक है ना। ये जो एन है वो क्या है, मैं लिख देता हूँ एन, यहाँ पे वही नंबर, वही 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 number of particles per unit volume, number of particles per unit volume, और हमारे पास ये डी जो है वो है डायमीटर ऑफ मॉलिक्यूल। ये जो डी है हमारे पास बच्चों वो है डायमीटर ऑफ मॉलिक्यूल। तो डायमीटर ऑफ मॉलिक्यूल हमारे पास एन है और ये डी है, तो number of particles per unit volume हो गया और ये डायमीटर ऑफ मॉलिक्यूल हो गया। तो कुल मिला के आसान भाषा में बात करें, कुल मिला के हमारे पास ये number of particles per unit volume और डी आ गया डायमीटर ऑफ मॉलिक्यूल। तो इस हिसाब से मीन फ्री पाथ का फॉर्मूला है, आपको याद करना, एक आध न्यूमेरिकल एनसीईआरटी में इसके ऊपर है, ठीक है जी। और इसी के साथ बच्चों ये चैप्टर बहुत ही प्यारे तरीके से हमने ख़त्म किया, बहुत ही कॉम्पैक्ट तरीके से आपके लिए चैप्टर लेके आए ताकि आप एग्जाम में इसको बहुत जल्दी जल्दी गो थ्रू कर सको और हर चीज़ भी की, हर डेरिवेशन भी की, ऐसा नहीं कुछ स्किप किया हमने, हाँ जो रिलेटेड है वो तो अलग बात है, ठीक है जी। तो इसी के साथ हमने चैप्टर जो है बच्चों वो ख़त्म कर दिया है बहुत बढ़िया तरीके से। अगले लेक्चर में एक और लेक्चर वन शॉट में लेके आएंगे आपके लिए, लेकिन तब तक आप इसके नोट्स पीपीटी वगैरह आपको science and fun के ऐप पे मिल जाएगी। और मिलते हैं अगले लेक्चर में। Thank you so much. हर एक चीज़ को हाथ से लिखिएगा। Thank you.